सबसे पहले मेरा प्यारा बच्चा मैं इंट्रोडक्शन करता हूँ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का। अगर मैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की बात करूँ तो अंदर से एक फीलिंग आती होगी, दैट इज कोऑर्डिनेट बॉन्ड। आप लोग जानते हो कि कुछ बेसिक बॉन्ड आप लोगों ने सुन रखे हैं, जैसे कोवेलेंट बॉन्ड होता था। कोवेलेंट बॉन्ड में क्या होता था, म्यूचुअल शेयरिंग हो जाती थी। इलेक्ट्रॉन की जब म्यूचुअल शेयरिंग होती थी तो कोवेलेंट बॉन्ड बनता था। एक बॉन्ड और पढ़ा था, उसको आयनिक बॉन्ड कहते थे। आयनिक बॉन्ड में क्या होता था, ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता था। एक लोग इलेक्ट्रॉन लूज करता था, दूसरा इलेक्ट्रॉन गेन करता था, और तब जो बॉन्ड बनता था वो उससे बोलते थे आयनिक बॉन्ड। कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो होता है, ये आप लोगों को पता भी होगा, इसमें क्या होता है मेरा प्यारा बच्चा, म्यूचुअल शेयरिंग होता है। मतलब दोनों इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो एक एक लोगों का होता है और वो म्यूचुअल शेयरिंग करके तब बॉन्ड बनाते हैं। तो तीन तरीके के बॉन्ड आप लोग जानते हो, कोवेलेंट बॉन्ड, आयनिक बॉन्ड और कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ये अच्छा, कोऑर्डिनेट बॉन्ड से ही चैप्टर थोड़ा थोड़ा क्रिएट हो रहा है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। तो एक आइडिया तो लगा होना चाहिए कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड होते क्या हैं। कोऑर्डिनेट बॉन्ड जनरली ऐसे बॉन्ड होते हैं जिनमें एक इलेक्ट्रॉन इसका होगा और एक इलेक्ट्रॉन इसका होगा, और वो करेंगे क्या, म्यूचुअल शेयरिंग करेंगे। शेयरिंग यहाँ भी है लेकिन एक इसका है एक इसका है, लेकिन इसमें दोनों के दोनों इसके, मैं थोड़ा गलत बोल गया, इसमें होता है म्यूचुअल शेयरिंग, लेकिन इसमें जो शेयरिंग होता है वो म्यूचुअल ना होके क्या होता है कि दोनों के दोनों किसी एक ही के होते हैं और वो दूसरे को देता है इलेक्ट्रॉन शेयर करने के लिए। ऐसे कैसे सर? तो चलिए एक दो एग्जाम्पल से समझते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं। चलिए मैं यहाँ पर कुछ कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के एग्जाम्पल ला रहा हूँ। कोऑर्डिनेट बॉन्ड में देखिए सबसे पहले एक एग्जाम्पल है। ऐसी सिचुएशन आती कब है कि कोई अपने इलेक्ट्रॉन किसी दूसरे को दे दे बॉन्ड बनाने के लिए। भाई सर क्यों दूसरे को बॉन्ड दे देगा इलेक्ट्रॉन बॉन्ड बनाने के लिए? तो वो तब होता है जब उसके पास इलेक्ट्रॉन थोड़े एक्स्ट्रा पड़े हों। एक्स्ट्रा पड़े होने का मतलब ये नहीं कि आठ से ज्यादा हों, एक्स्ट्रा पड़े होने का मतलब कि वो बॉन्ड बनाने में यूज नहीं कर रहा है। और जब कोई ऐसा आता है जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं बेचारे के पास, इसको दो इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबल होने के लिए, हाइड्रोजन हीलियम दो ही चाहिए होते हैं, तो ये इससे दो इलेक्ट्रॉन कहेगा हमको दे दो, कहेगा हम काहे दे दे भाई, हम दे देंगे तो हमारा ऑक्टेट गड़बड़ाने लगेगा। तो वो देगा तो नहीं इलेक्ट्रॉन, लेकिन कहेगा ठीक है चलो अच्छा तुम, तुम पे हम दया कर देते हैं, हम इलेक्ट्रॉन शेयर करने के लिए दे देते हैं। तो ये अपने दो इलेक्ट्रॉन इसको क्या दे देगा, शेयर करने के लिए दे देगा। ये कहेगा कि चलो हमारे दो इलेक्ट्रॉन ले लो और तुम शेयर कर लो और शेयर करके बॉन्ड बना लो। जो इलेक्ट्रॉन देता है उसे कहते हैं डोनर, और जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है उसे कहते हैं एक्सेप्टर। कोऑर्डिनेट बॉन्ड तब बनता है वो शेयरिंग से ही क्रिएट होते हैं, लेकिन शेयरिंग के दौरान दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन किसी डोनर के ही होते हैं।
डोनर डोनेट तब करेगा जब इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होंगे, तो वो लुईस बेस होते हैं जनरली, जिनके पास इलेक्ट्रॉन ज़्यादा होते हैं वो लुईस बेस होते हैं, क्लास इलेवन में पढ़ा था। इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है, जो एक्सेप्ट करते हैं वो लुईस एसिड होते हैं। बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूं मैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। बन गया अमोनियम आयन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। चलिए अब आपके सामने कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जब ट्वेल्थ में आते हो तो ट्वेल्थ में एक कॉन्सेप्ट है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, समझ में आ जाएगा। कहानी ये कहता है कि अगर माना मेरे सामने एक कोई है सॉल्ट वन, माना कोई हमने सॉल्ट एक ले लिया, उसको वेपर में कन्वर्ट कर दिया, I am converting it into the vapours, vapours में कन्वर्ट कर दिया, ओके जी कन्वर्ट कर दिया। कोई दूसरा सॉल्ट ले लिया, क्या सर दो ही सॉल्ट ले सकते हैं? नहीं, ज्यादा भी ले सकते हो, दो सॉल्ट ले लिए, इनको वेपर में कन्वर्ट कर दिया, चलिए जी वेपर में कन्वर्ट कर दिया। दोनों वेपर आपस में क्या हो गए? मिक्स। मिक्स हो जाने के बाद जब उनको तुम कंडेंसेट करोगे, कंडेंसेट करने का मतलब लिक्विड फिर और ज्यादा थोड़ा सा कूल कर दोगे, तो वो क्रिस्टल बनाएंगे एक्चुअली में। अब जब ये क्रिस्टल बनाएंगे तो ये क्रिस्टल दो चीजों के होंगे, मतलब क्रिस्टल बनाने का मतलब एक्चुअली में वो एडिशन प्रोडक्ट बनाते हैं। एडिशन प्रोडक्ट का मतलब क्या है? ऐड हो गए, दो सॉल्ट के वेपर आपस में केमिकली ऐड हो गए और केमिकली जुड़ने के बाद एक नए तरीके का कंपाउंड बनाए जिसको एडिशन कंपाउंड कहते हैं। अच्छा, अब ये होता कब है? जब देखो लिखा भी है इसमें, अब समझिएगा यहां क्या है कि जब दो या दो से ज्यादा इंडिपेंडेंट स्टेबल कंपाउंड, यहां हम सॉल्ट लेके चले थे, वो आपस में कंबाइन करते हैं आइदर फिजिकली और केमिकली, जैसे वेपर की फॉर्म में या केमिकली कंबाइन करें, तो उनके कॉम्बिनेशन से नया कंपाउंड बनता है और जो नया कंपाउंड बनता है उसको कहते हैं एडिशन प्रोडक्ट। ये एडिशन प्रोडक्ट दो चीजों के हो सकते हैं, या तो डबल सॉल्ट के, या तो मेरा प्यारा बच्चा किसके हो सकते हैं? कॉम्प्लेक्स सॉल्ट के। जो सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्कूल में बन सकता है इस चैप्टर से वो यही है कि what is the difference between double salt and complex salt. आप डबल सॉल्ट और कॉम्प्लेक्स सॉल्ट के बीच में क्या डिफरेंस होता है उसको समझाइए जरा। चलिए चलते हैं। अभी इतना समझ में आया कि दो या दो से ज्यादा सॉल्ट को वेपर में कन्वर्ट करेंगे, मिक्स हो जाएंगे, कंडेंसेट करेंगे, क्रिस्टल बनेंगे, मतलब एडिशन प्रोडक्ट बनेगा। जो भी एडिशन प्रोडक्ट बनेगा या तो डबल सॉल्ट का होगा या तो कॉम्प्लेक्स सॉल्ट का होगा। These two are come in the category of addition compound. चलिए अब एडिशन कंपाउंड यहां तक की बातें समझा दिया, अब आगे बढ़ते हैं। एडिशन कंपाउंड हमने बताया वही सेम चीज, दो चीजों के होते हैं, या तो डबल सॉल्ट के होते हैं, थोड़ा डबल सॉल्ट के बारे में पढ़ लो, डबल सॉल्ट होते क्या हैं? डबल सॉल्ट हम जनरली उनको कहते हैं, नाम से पता चला है, दो सॉल्ट एक्चुअली कंबाइन करके बने ही थे, लेकिन इसकी एक खास बात है, ये स्टेबल तो रहते हैं, स्टेबल का मतलब अपने आप अलग ना हो रहे हो, टूट ना जा रहे हो, आयन में ब्रेक ना हो जा रहे हो, लेकिन कब स्टेबल रहते हैं? केवल सॉलिड स्टेट में। वो स्टेबल रहते हैं केवल सॉलिड स्टेट में, लेकिन वो जैसे ही उनको पानी में डालोगे, इनको डिजॉल्व करोगे वाटर के अंदर, तो वो इंडिविजुअल कंस्टिट्यूएंट में ब्रेक कर जाएँगे। They will be break into individual constituent. Individual constituent का मतलब इंडिविजुअल आयन में ब्रेक हो जाएँगे। उनको बोलते हैं डबल सॉल्ट, या उनको हम एक नाम और देते हैं लैटिस कंपाउंड। इनके कई सारे डबल सॉल्ट के कई सारे एग्जाम्पल होते हैं, मैं भी इनके एग्जाम्पल डिस्कस करूँगा। इनमें से जो तुम्हें अभी पढ़ना है। अब दूसरा देखो जिसको हम बोल रहे थे कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। कॉम्प्लेक्स सॉल्ट मतलब कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। ये कॉम्प्लेक्स सॉल्ट कैसे बनते हैं? ये एक्चुअली तब बनते हैं जब कोई मेटल एटम आयन, कोई मेटल किसी आयन के साथ कंबाइन करता है और कंबाइन करके कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना लेता है, मतलब कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड बना लेता है। तब जो बॉन्ड बनते हैं उनको कोऑर्डिनेट कंपाउंड कहते हैं, या फिर इन्हें तुम कॉम्प्लेक्स सॉल्ट कह सकते हो। कॉम्प्लेक्स सॉल्ट की एक खास बात है कि इनको जब तुम वाटर में डालोगे, पानी में डालोगे, तो ये पूरी तरीके से ब्रेक नहीं होंगे, पूरी तरह से आयोनाइज नहीं होंगे, वो पूरी तरीके से आयोनाइज नहीं होंगे, पार्शली आयोनाइज होंगे। समझ में आएगा धीरे धीरे, थोड़ा थोड़ा समझ में आने लगेगा, कोई परेशानी वाली बात नहीं। चलिए एक एक एग्जाम्पल वाले देख लेते हैं सबके, फिर इसके बाद तब हम आगे बढ़ते हैं। डबल सॉल्ट के कुछ एग्जाम्पल देख लो। ये जो है पहला एग्जाम्पल है दैट इज कैरनलाइट। कुछ जो अच्छे एग्जाम्पल है मैं उन्हीं की बात कर रहा हूं अभी। तो ये कैरनलाइट हो गया। पोटास एलम, इसको हम पोटास एलम कहते हैं, ठीक, इसको क्या कहते हैं? पोटास एलम। एक फॉर्मूला और आता है F E S O four, F E S O four ammonium sulphate dot six H two O, Mohr salt. तो मोहर सॉल्ट का भी फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, क्योंकि वाइवा में पूछता है कई बार। तो जैसे मोहर सॉल्ट की मैं बात कर लूं, जैसे मोहर सॉल्ट की बात मैं करूं F E S O four dot ammonium sulphate, ठीक है, डॉट सिक्स एच टू, इस ये क्या है? मोहर सॉल्ट है। मोहर सॉल्ट का फॉर्मूला तो याद करना ही करना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो डबल सॉल्ट में बाकी एग्जाम्पल क्यों याद करो, यही एग्जाम्पल याद करो। सर क्यों यही याद करना है? क्योंकि जब तुम अभी टाइट्रेशन में जाओगे, क्लास इलेवन में भी गए होगे, तो टाइट्रेशन में ही पढ़ाया गया होगा कि मोहर सॉल्ट का टाइट्रेशन विद, तो मोहर सॉल्ट का वाइवा में पूछ सकता है कि write the formula of Mohr salt, तो नहीं बेटा मोहर सॉल्ट का फॉर्मूला लिख के दिखाओ। तो ये पोटास एलम और मोहर सॉल्ट, इन दो के फॉर्मूले वो लिखने के लिए कभी-कभी दे देते हैं।
जो ये ये भी पूछ लेते हैं कभी कभी कि ये जो वाटर मॉलिक्यूल है इसको कहते क्या है? Water of crystallization. Mohr salt में वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कितना है? छह। इसमें वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कितना है? चौबीस। चलिए हम अपने मुद्दे पे आते हैं, इधर उधर की चीजों पे नहीं जाएँगे, हम वापस अपने कॉन्सेप्ट पे आते हैं। कॉन्सेप्ट क्या था कि डबल सॉल्ट हम कहते किसे थे? डबल सॉल्ट हम उन्हें कहते थे, जैसे आप इस, इसको ले लो डबल सॉल्ट, तो जब इसको तुम एक्वस मीडियम में डालोगे तो ये पूरी तरीके से आयन में ब्रेक हो जाएगा। देखो पानी में डाल रहे हैं हम, डाला नहीं, KCl में टूट गया, MgCl और सिक्स एच टू ओ, इसको डाला पानी में, डाला इसको पानी में तो देखो ये पूरी तरीके से टूटेगा, K प्लस एम जी, मतलब सारे आयन में ब्रेक हो जाएगा, K plus में टूट जाएगा, एम जी टू प्लस में टूट जाएगा, सी एल माइनस में टूट जाएगा, और वाटर तो वाटर है ही, वो तो वाटर में चला जाएगा। लेकिन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में नहीं होता ऐसा। एक एग्जांपल देखो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का, नाम आगे चल के धीरे धीरे सीखना, नाम है पोटेशियम फेरोसाइनाइड। इसको जब तुम पानी में डाले तो ये पूरी तरीके से नहीं टूटा, ये देखो कैसे टूटा, फोर के प्लस, और कैसे टूटा, एफ ई सी एन का होल सिक्स फोर माइनस। तो अब, अब अगर तुम देखो ये, ये तो टूटा नहीं, अब सर टूटना ना टूटने से क्या मतलब है, क्या है के लिए इतना परेशान हो रहे हो, टूटना ना टूटने से क्या हो जाएगा? तो टूटना ना टूटने से ये अंतर आ जाएगा कि अगर मैं अभी इसको एनालिसिस करने पे जाऊँ, जैसा सॉल्ट एनालिसिस करते थे, तो आप देखोगे कि एफ ई टू प्लस का ये टेस्ट नहीं देगा। क्यों एफ ई टू प्लस का टेस्ट नहीं देगा? क्योंकि F E two plus free नहीं है, they are not free, they are not present in the form of ion. जब ये पूरी तरीके से टूट जाता है, जैसे फेरस सल्फेट पानी में टूट जाता है एफ ई टू प्लस में और सल्फेट आयन में, तो जब मैं एफ ई टू प्लस को पता करने के लिए केमिकल मिलाता हूं तो एफ ई टू प्लस से कंबाइन करके वो उसकी प्रेजेंस बताता है, लेकिन यहाँ नहीं बता पाएगा ये। मतलब वो इसने तो अपनी आइडेंटिटी खो दी बेचारे ने, मतलब इसको कोई ढूंढ ही नहीं पा रहा है, पहचान ही नहीं पा रहा है, मतलब it lose its own identity, वो अपनी आइडेंटिटी लूज कर देते हैं। तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में ये वर्ड मिलेगा आगे चल के कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में कंपाउंड अपनी आइडेंटिटी लूज कर देते हैं, क्योंकि उनको पता ही नहीं चल पाता, उनके बारे में ढूंढ ही नहीं पाओगे। जब वो पूरी तरीके से आयन में ब्रेक हो तभी तो उसकी आइडेंटिटी मेंटेन रहेगी। ओवरऑल चीजों को मैं जोड़ के वापस लेके आऊं आपके सामने तो तीन बातें निकल के आई। बात नंबर एक, कोऑर्डिनेट बॉन्ड सर ने सिखाया कि ये एक शेयरिंग से बनता है जिसमें दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन किसी एक ही के होते हैं, डोनर शेयर करता है एक्सेप्टर को, कोऑर्डिनेट कंपाउंड। और कोऑर्डिनेट बॉन्ड जिनके अंदर होता है उन कंपाउंड को कहते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड। एक बनते कैसे हैं? जब दो या दो से ज्यादा स्टेबल कंपाउंड को या सॉल्ट को आपस में मिक्स करते हो, इवोपरेट करके कंडेंसेट करके क्रिस्टल बना लो, तो उससे एडिशन कंपाउंड बनते हैं। वो एडिशन कंपाउंड दो चीजों के हो सकते हैं, या तो डबल सॉल्ट के या तो कॉम्प्लेक्स सॉल्ट के। डबल सॉल्ट के बारे में एक आइडिया लगा कि वो पानी में जाने पे पूरी तरीके से आयन में ब्रेक हो जाता है, लेकिन जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है वो पूरी तरीके से पानी में जाके ब्रेक नहीं होता है। चलो तो देखो पानी में जब डाला तो ये पूरी तरीके से आयन में जाके ब्रेक नहीं हुआ, वो ब्रेक हुआ भी तो के प्लस और F E C N six minus में ही केवल ब्रेक होगा। देखो तो ये यहाँ पर एफ ई टू प्लस का टेस्ट नहीं दे पाएगा। दे लूज देयर आइडेंटिटी, मतलब अच्छा ये थोड़ा अलग तरीके से लिखे हैं, ये भी सही है, ये भी सही होने का मतलब देखिए दोनों एस्पेक्ट सही होते हैं। कभी-कभी जैसे मैं बता रहा हूँ, आप भी कभी-कभी वैसे कंफ्यूज हो जाते हो कि सर आप तो बता रहे थे कि आइडेंटिटी उसमें लूज करता है, तो किसके रिस्पेक्ट में तुम आइडेंटिटी वर्ड किसके रिस्पेक्ट में बात कर रहे हो? अगर मैं आयन के पहचानने की बेसिस पे बात करूं तो इधर लूज हो रही है आइडेंटिटी। यहाँ आइडेंटिटी का मतलब वो ये कह रहा है कि जब ये पानी में गया तो पानी में टूट गया, ये पूरा सॉलिड में जब था ना, सॉलिड में, तो सॉलिड में उसकी आइडेंटिटी थी खुद की, एक कंपाउंड के तौर पे था। पानी में गया तो वो पूरी तरीके से टूट गया, देखो ऐसे टूटा, जब ऐसे टूट गया तो मतलब अपनी आइडेंटिटी लूज कर दी। लेकिन जब ये पानी में गया तो ये नहीं टूटा, तो मतलब वो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड अपनी आइडेंटिटी मेंटेन किए हुए हैं। तो अगर मैं पूरे कंपाउंड के तौर पे देखूं तो डबल सॉल्ट अपनी आइडेंटिटी लूज करता है, लेकिन मैं आयन के रिस्पेक्ट में बात करूं तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड लूज कर देता है, क्योंकि उसमें आयन के बारे में पता नहीं चल पाता है। तो जब डिफरेंस पे जाएंगे तो डिफरेंस जो लिख दिख रहा है उसी बेसिस पे बोलिएगा कि डबल सॉल्ट अपनी आइडेंटिटी लूज कर देते हैं, सॉलिड, सॉलिड में तो मेंटेन करते हैं लेकिन एक्वस में लूज कर देते हैं, लेकिन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड अपनी आइडेंटिटी मेंटेन रखते हैं। अब जरा देखो यहां पर उसका एक्सप्लेनेशन, सॉलिड में तो ये पूरा का पूरा था, लेकिन जब वो एक्वस मीडियम में आया तो देखो वो डिसोसिएट हो गया, दैट्स वाई अपनी आइडेंटिटी लूज कर दिया। लेकिन ये सॉलिड में था तब भी ये कंपाउंड की फॉर्म में था, और जब डिसोसिएट हुआ तब भी पूरी तरीके से नहीं डिसोसिएट हुआ, मतलब एक्वस के अंदर भी थोड़ी थोड़ी अपनी आइडेंटिटी मेंटेन करने भर की क्षमता रख पाया है थोड़ा थोड़ा। तो पहला पॉइंट, वो अपनी आइडेंटिटी मेंटेन कर लेते हैं, ये अपनी आइडेंटिटी लूज कर देते हैं। दूसरा डिफरेंस, डिफरेंस देखिए आता है, ये पहला क्वेश्चन ऐसा है जो मैं कह सकता हूं कि हाँ स्कूल में या एग्जाम में पूछ सकता है आपसे, that is what is the difference between double salt and complex salt. तो double salt and complex salt में डिफरेंस आप सीख रहे हो। डबल सॉल्ट में क्या है कि जो डबल सॉल्ट में जो प्रॉपर्टी होती है डबल सॉल्ट की वो सेम होती है as a constituent ions. Constituent ion का मतलब एफ ई टू प्लस है, अमोनियम कोई भी है, जैसे इसमें, इसमें तुम देखो ये डबल सॉल्ट की जो प्रॉपर्टी होगी वो सेम रहेगी जो इनकी प्रॉपर्टी है। ये सर कैसे? अगर तुम उस सॉल्ट को पानी में डाल के एम जी टू प्लस का टेस्ट करोगे तो आपको एम जी टू प्लस मिल जाएगा, क्योंकि वो आयन की फॉर्म में प्रेजेंट है। लेकिन वहां आयरन जो था पहले साइनाइड आयन था, देखो ये बना जब होगा तो एक्चुअली में साइनाइड आयन था, अब साइनाइड आयन कंबाइन हो गया, अब उसके अंदर चला गया। अब ये ये तो फ्री नहीं है ना, जब ये फ्री नहीं है ये तो जुड़ गया उसके साथ। अब तुम साइनाइड वाला कोई टेस्ट करोगे देगा ही नहीं है, तो क्या उसके अंदर वो प्रॉपर्टी जो है वो सेम है उसके कंस्टिट्यूएंट जैसे? कंस्टिट्यूएंट जैसे मतलब वो सीएन वाला टेस्ट देगा क्या? क्या वो जो जिससे मिलके बनाता वो हर उसके जैसी प्रॉपर्टी दे पाएगा? या जितने भी कंस्टिट्यूएंट थे, कंस्टिट्यूएंट अपनी प्रेजेंस दे पाते थे किसी से रिएक्ट करके, क्या अब दे पाएँगे? तो नहीं। तो इसमें जो प्रॉपर्टी होती है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की जो बनता है वो बिल्कुल अलग होती है जिससे बनता है, लेकिन वहाँ पे प्रॉपर्टी जो डबल सॉल्ट की होती है वो कंस्टिट्यूएंट आयन जैसा ही होता है। डबल सॉल्ट में तुमको देखने को मिलेगा आयनिक बॉन्ड, इसीलिए टूट भी गया था वो, आयनिक बॉन्ड जल्दी पानी में ब्रेक हो जाते हैं। तो इसमें देखने को क्या मिलेगा? इसमें देखने को मिलेगा कि आयनिक बॉन्ड होते हैं, लेकिन इसमें देखने को क्या मिलेगा? थोड़ा थोड़ा तो आयनिक होते हैं, ऐसा भी नहीं आयनिक नहीं होते हैं। अगर यहाँ देखो ये आयनिक ही है तभी ब्रेक हुआ है, के प्लस और सी एल माइनस के बीच में, इन दोनों के बीच में देखो तो ये आयनिक बॉन्ड ही है। लेकिन जो कॉम्प्लेक्स वाला हिस्सा है, जो हिस्सा कॉम्प्लेक्स हिस्से के अंदर है, वो मेरा प्यारा बच्चा डेफिनेटली क्या रहेगा, उसके अंदर कोऑर्डिनेट बॉन्ड रहेगा, वो आयनिक नहीं रहेगा। एक बात और, इसके अंदर जो एलिमेंट होते हैं वो नॉर्मल वैलेंसी रखते हैं। नॉर्मल वैलेंसी का मतलब आयरन है तो आयरन की वैलेंसी या तो टू रख लो या तो थ्री रख लो। सर वैलेंसी का मतलब कितने से जुड़ा है, कितने के साथ बॉन्ड बनाया है। लेकिन भैया इसमें तुमको वैलेंसी जो होगी वो एक्सटेंडेड मिलेगी। इन्होंने लिख दिया है प्राइमरी एंड सेकेंडरी वैलेंसी, वो तो अभी आप सब समझोगे वर्नर थ्योरी में। अभी बस इतना समझो कि इसमें वैलेंसी आप ऐसे लिख सकते हो कि इसमें जो वैलेंसी होती है वो क्या हो जाती है, एक्सटेंड हो जाती है। आयरन की वैलेंसी देखो छः छः दिखा रहा है, आयरन छः साइनाइड के साथ जुड़ा हुआ है देखो, और नॉर्मल वैलेंसी कितनी होती है, टू और थ्री होती है। तो एक डिफरेंस यहाँ पे आपको तैयार होना चाहिए। अब यहाँ तक में अगर कोई क्वेश्चन कोई डाउट हो पहले वो पूछो किसी को भी। जानवी इतनी चीज समझ में आ गई बेटा, सृष्टि, जानवी? तो यहाँ तक की बातें आप लोगों को थोड़ा थोड़ा समझ में आई कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड जो होते हैं उनमें कोऑर्डिनेट बॉन्ड होता है, डबल सॉल्ट जो होता है उनमें प्योर आयनिक होता है, डबल सॉल्ट जो होते हैं उनकी प्रॉपर्टी आयन से मैच करती है कंस्टिट्यूएंट से, उसमें प्रॉपर्टी बदल जाती है। शुरू से लेके आया हूं तो अंदाजा लग गया। दोनों के दोनों कौन से टाइप के कंपाउंड कहलाते हैं, कोई बताएगा? दोनों के दोनों एक ही टाइप के, हाँ बिल्कुल सही रही,
Addition.
Addition.
बिल्कुल सही, मतलब दोनों के दोनों एडिशन के अंडर में ही आएँगे, बट जब उनको हम तोड़ेंगे तो एक हो जाएगा डबल सॉल्ट और एक हो जाएगा कॉम्प्लेक्स सॉल्ट। तो स्कूल या बोर्ड या कहीं पे भी पहला क्वेश्चन जो क्रिएट हुआ कि डबल सॉल्ट और कॉम्प्लेक्स सॉल्ट के बीच में डिफरेंस बताओ, तो डिफरेंस ये हो जाएगा। नोट्स मैंने आपको पहले से ही आपको ग्रुप पे भेज रखे हैं, आप नोट्स से पढ़ के और अच्छे से सीख सकते हो, ठीक है। मैं ध्यान रखूँगा कि नोट्स के हिसाब से ही चीजों को लेके चलूं, ठीक। चलिए अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं जरा। कुछ एग्ज़ाम्पल हैं जो हमारे डेली लाइफ में यूज़ होते हैं। अगर ये एग्ज़ाम्पल तुम यहाँ जो देख रहे हो प्यारा बेटा, ये एग्ज़ाम्पल तुम्हारे बुक में लास्ट में दिया है कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड के यूजेज कहाँ होते हैं ऐसे करके। और बोर्ड में कई बार आया भी है, बच्चे लिख ही नहीं पाते, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में बोल देता है, कहता है बताओ vitamin B one two, vitamin twelve में बताओ किस मेटल का कॉम्प्लेक्स कंपाउंड होता है। ऐसे कंपटीशन में आता है क्वेश्चन, मतलब कंपटीशन में ऐसे पूछ लेगा कि बताओ विटामिन वन टू जो होता है उसके अंदर कौन से मेटल का कोऑर्डिनेशन, मतलब कौन से मेटल का कॉम्प्लेक्स है वो। तो कुछ एग्जाम्पल यहाँ देखो जो डेली लाइफ में हम यूज करते हैं, देखो कोई एग्जाम्पल देते हैं इनके, तो ये भी अच्छा चीज़ है, याद कर सकते हो, एग्जाम्पल जरूर है। जैसे देख रहे हो vitamin one two, vitamin one two जो होता है, अच्छा अब जिसको हम लोग कभी कभी विटामिन वन टू हो गया, साइनो ब्लैकमैक्स जो भी है, अब इसमें अगर देखो जो इस फॉर्म में मिलता था, जो भी तुमको मैंने दिखाया था, आप उसको मत छोड़ो। विटामिन वन टू कोई पूछे कि किसका, कौन से मेटल का है कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, तो कोबाल्ट का है। स्ट्रक्चर में मत जाओ, स्ट्रक्चर भी धीरे धीरे समझ में आएगा कि कैसे क्या बना है। तो यहाँ पर कॉर्डिनेट बॉन्ड एक्चुअली बन रहे हैं सारे, ये कॉर्डिनेट बॉन्ड क्रिएट हो रहे हैं, लेकिन किस किस मेटल का है वो याद कर लो। यहाँ पर विटामिन वन टू किसका है, कोबाल्ट का है। आ गया जो वो कोबाल्ट का हो गया। नेक्स्ट हीमोग्लोबिन, ब्लड दिख रहा होगा हीमोग्लोबिन, तो जो हीमोग्लोबिन है वो किसका कॉम्प्लेक्स है, आयरन का है। इसीलिए लोग कहते हैं ना कि हीमोग्लोबिन कम हो गया, आयरन खाओ। जब आयरन खाओगे तो तुम्हारे अंदर ऑलरेडी बहुत सारे क्या है, बेस प्रेजेंट हैं, जिनको पिरिमिडीन्स, प्यूरिन्स ऐसे बोलते हैं। बहुत सारे कंपाउंड ऐसे हैं जो लीगेंड्स का काम करेंगे और वो कंबाइन करके हीमोग्लोबिन बना देंगे। तो जब हीमोग्लोबिन की कमी हो तो एक तरीके से आयरन की कमी होती है। आयरन और हीमोग्लोबिन दोनों प्रोपोर्शनल हैं। तो कोई कभी किसी से बोले ना कि हीमोग्लोबिन की कमी है, तो मतलब उसे कह सकते हो कि हाँ आयरन के कॉम्प्लेक्स की कमी है, तो आयरन की, आयरन का है। तो देखिए मैं एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ जिससे याद रहे, कभी एग्जाम में आए तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कर पाओ। चलिए आयरन का हो गया कॉम्प्लेक्स। अगला क्लोरोफिल, मैंने दो बता चुका हूँ। पहला कौन सा बताया था मैंने, पहला कौन सा बताया था, vitamin one two, vitamin one two,
B one two
Sir B one two
हाँ विटामिन वन टू किसका था आयुष्मान बताओ, कौन सा मेटल का था, cobalt का।
cobalt sir cobalt
हाँ vitamin one two cobalt का था। फिर हीमोग्लोबिन हो गया, वो आयरन का था। किसी को पता है क्लोरोफिल किसका होता है?
मैग्नीशियम.
हाँ वेरी गुड रोहित। तो हाँ क्लोरीन जो होता है, ये क्लोरोफिल जो होता है वो किसका होता है, मैग्नीशियम का होता है, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड।
M G
तो चलो ये भी याद हो गया। एग्जाम्पल को सीखने के बाद कुछ छोटे छोटे क्वेश्चन का आंसर दो, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ।
बताओ which of the following is a double salt इनमें से डबल सॉल्ट कौन है? कैनालाइट हाँ। देखिए सिंगल ऑप्शन क्वेश्चन है तो बाकी याद है तो ठीक, नहीं याद है कोई बात नहीं, वो धीरे धीरे वो याद हो जाएँगे जब आगे बढ़ोगे, ठीक है? आसान मत। अगला देखो coordination compound are formed by चारों में से ऑप्शन बताओ, अरे हम तो भूल ही बता दिए। ऑप्शन क्या जाएगा? म्यूचुअली शेयरिंग नहीं होता है, इसमें शेयरिंग होता है electron pair of one double मतलब एक ही एटम के दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं, म्यूचुअल शेयरिंग नहीं होता, म्यूचुअल में कोवेलेंट होता है। चलो जी, अब कुछ छोटे छोटे इंपॉर्टेंट टर्म्स बता देता हूं, उनको सिखा के फिर मैं आज की क्लास यहीं पे ओवर करूंगा। फिर ऐसे ही धीरे धीरे लगभग 40 मिनट 50 मिनट पढ़ाता रहूंगा तो एक वीक में चैप्टर हो जाएगा प्रॉपर। ये है एक एग्जाम्पल किस चीज का, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का एग्जाम्पल। किसी भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में कितने हिस्से होते हैं उनको सीखते हैं। पहला हिस्सा सेंट्रल मेटल एटम या आयन, थोड़ा ध्यान दीजिएगा मैं क्या कहूंगा, सेंट्रल मेटल। सेंट्रल मेटल मैं मैं जब पढ़ाता हूं तो ऐसे नहीं लिखता हूं, मैं ऐसे लिखता हूं एटम और आयन, मैं ये ये वर्ड यूज करता हूं, सेंट्रल मेटल एटम और आयन। क्यों सर एटम एंड आयन का मतलब क्या है? क्योंकि कभी कभी जो बीच में प्रेजेंट है ये मेटल की फॉर्म में भी प्रेजेंट हो सकता है और आयन की फॉर्म में प्रेजेंट हो सकता है। तुम जब आयरन का कोई कॉम्प्लेक्स देखते हो तो जरूरी नहीं कि वो एफ हो, वो एफ टू प्लस भी हो सकता है, एफ थ्री प्लस भी हो सकता है। तो यहाँ कोबाल्ट जब तुम निकालने जाओगे ना, अभी तुम चेक करोगे, मैं भी ओरली बता दे रहा हूँ, सी ओ थ्री प्लस है ये, तो सी ओ थ्री प्लस है मतलब ये आयन है, कोबाल्ट आयन है, तो आयन वर्ड यूज करो, देखो मेटल आयन वर्ड यूज कर रहे हो। लेकिन कई कॉम्प्लेक्स ऐसे होते हैं जिनके अंदर ऑक्सीडेशन नंबर जीरो निकल के आता है, मतलब वो प्योर मेटल की फॉर्म में होता है। इसीलिए मैं ये शब्द बोलना ज्यादा पसंद करता हूं, मेटल एटम और आयन, ना कि मेटल आयन। तो चलिए यहां पे पहला वर्ड आया सेंट्रल मेटल एटम और आयन। आप कोई पूछे कि भाई ये क्या होते हैं, तो हम कहेंगे these are those species, ये ऐसे स्पीसीज होते हैं या फिर मेटल होते हैं जनरली किसके, डी ब्लॉक के, ये डी ब्लॉक के मेटल होते हैं। डी ब्लॉक ही क्यों? क्योंकि इनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल होता है, ये खास बात है। अभी कोई इलेक्ट्रॉन देने आएगा, जब जैसे अमोनियम आयन कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, तो कोई लेगा कहाँ इलेक्ट्रॉन? इलेक्ट्रॉन लेने के लिए भी तो डी ऑर्बिटल खाली होने चाहिए ना, तभी तो इलेक्ट्रॉन ले पाएगा। इसीलिए मेटल हमेशा डी ब्लॉक का होता है। अधिकतर जितने कॉम्प्लेक्स देखोगे डी ब्लॉक के मेटल होंगे। क्यों? Just because of that they have vacant d orbital in which they can accept the electron from the ligands. Ligands भी बताऊंगा कौन है जो देते हैं इलेक्ट्रॉन। तो central metal atom ion are the metal of the d block element which have unpaired unpaired d orbital in which they accept the electron from the ligands that are known as central metal atom or ion. चलिए आगे बढ़ते हैं।
कोऑर्डिनेशन इस पर बाद में बताऊँगा, अभी इस पर ध्यान दो। ये अगला टर्म है लीगेंड्स। मैं लीगेंड्स में एक शब्द यूज़ करना पसंद करता हूँ स्पीसीज। मैं हर बार स्पीसीज क्यों लिख रहा हूँ? क्योंकि स्पीसीज लिखने से चीजें आसान हो जाती है, फर्क ही नहीं पड़ता मैं एनायन की बात कर रहा हूँ, कैटायन की बात कर रहा हूँ, न्यूट्रल एटम की बात कर रहा हूँ, किसकी बात कर रहा हूँ, फर्क ही नहीं पड़ता। स्पीसीज का मतलब सब कुछ कवर हो गया। तो डिफिनेशन जब लिखने जाओ तो ऐसे बोलो, those species which donate electron pair, electron जो देते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर्स किसको देंगे? To the central metal atom ion, जो सेंट्रल मेटल एटम आयन को क्या देते हैं? इलेक्ट्रॉन पेयर्स देते हैं। एंड फॉर्म, और क्या करते हैं? बना लेते हैं। क्या बना लेते हैं? कोऑर्डिनेट बॉन्ड। मतलब जो इलेक्ट्रॉन पेयर देते हैं उन्हें हम बोलते हैं लीगेंड्स। ठीक है, अगला देखो, अगला है, इसको मिटा दे रहा हूं। अगली चीज देखो यहां पर क्या बेटा बता रहे हो आयुष्मान?
सर ये डोनर भी हुए ना? तो लिगेंड्स डोनर भी होंगे फिर।
हाँ, डोनर होंगे, लिगेंड्स होंगे, वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं तो ये डोनर भी होंगे। Central metal atom ion accept करते हैं तो ये, ये दो, दो शब्द हमने एक्सप्लेन कर दिए। ये थोड़ा कोऑर्डिनेशन नंबर गलत जगह पे बना हुआ है, कोऑर्डिनेशन नंबर एक्चुअली यहाँ ये इसको दिखा रहा था, ये जहाँ सिक्स लिखा है। तो कोऑर्डिनेशन नंबर भी आगे चल के सीखोगे कि ये होता है total number of coordinate bond, कितने total number of coordinate bond बन रहे हैं, total number of coordinate bond जो कौन बनाते हैं, मेड बाय लिगेंड्स, जो बनाते कौन है, लिगेंड्स बनाते हैं, किसके साथ, with central metal atom ion, जो किसके साथ बनाते हैं, सेंट्रल मेटल एटम या आयन, जो इनके साथ बनाते हैं उनको, उसको बोलते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। अच्छा, जो ब्रैकेट के बाहर रह गया था, फिर ये क्या था, जो ये ब्रैकेट के बाहर रह गया है इसको क्या कहते हैं, किसी को पता है क्या कहते हैं? पढ़ा तो होगा आप लोगों ने। अच्छा, इसको कहते हैं आयनाइजेशन स्पेयर। ध्यान देना, इसको क्या कहते हैं, आयनाइजेशन स्पेयर। क्यों आयनाइजेशन स्पेयर कहते हैं? क्योंकि आयनाइज होता है। जब तुम इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को पानी में डालोगे तो आयन में ब्रेक होकर यही तो निकल के आएगा, ये इतना हिस्सा तो टूटेगा ही नहीं। तो जो हिस्सा ये इस, इस स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर लिखा होता है, यही हिस्सा आयन में जनरली कन्वर्ट होता है, इसलिए जो बाहर हिस्सा लिखा होता है उसको क्या कहते हैं, आयनाइजेशन स्फीयर कहते हैं। मैं पहले कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के सारे पार्ट बता दे रहा हूँ, कौन कौन से पार्ट होते हैं। ये आयनाइजेशन स्फीयर कभी-कभी पहले लिखा होता है, कभी-कभी बाद में लिखा होता है। पहले का मतलब कभी-कभी ऐसे लिखा होगा K four F E C N का होल सिक्स। अब इसके अंदर देखो, तनिक ऑब्जर्व करो, इसके अंदर कौन क्या क्या चीजें हैं। इसके अंदर देखो ये हो गया आयनाइजेशन स्फीयर, सेम चीज, ये हो गया वो मेटल एटम आयन, ये हो गया जो इलेक्ट्रॉन पेयर देंगे लिगेंड्स, यहाँ पर हो जाएगा इसका कोऑर्डिनेशन नंबर, मैं और, और अच्छे समझाऊँगा अभी। ये हो गया कोऑर्डिनेशन नंबर, कितने बॉन्ड बना रहा है।
और ये जो स्क्वायर ब्रैकेट में चीज लिखी होती है ना प्यारा बेटा, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखी होने का मतलब that is non ionisable हिस्सा, जो कि नॉन आयनाइजेबल होता है ये, और यहाँ पर बात करो तो ये, तो जो हिस्सा स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर होता है जो कि क्या होता है, नॉन आयनाइजेबल पार्ट, जो कि नॉन आयनाइजेबल पार्ट होता है, non ionizable part of any complex, किसी भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड का जो नॉन आयनाइजेबल पार्ट है उसे बोलते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर। तो ये देखिए छोटे छोटे टर्म है, एक एक नंबर में कोई जो बड़ी बात नहीं कि पूछ ले। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर क्या होता है, आयनाइजेशन स्फीयर क्या होता है, लिगेंड्स क्या होते हैं, सेंट्रल मेटल एटम आयन क्या होते हैं। सेंट्रल मेटल एटम आयन जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करे, लिगेंड्स जो इलेक्ट्रॉन दे, कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना दे, आयनाइजेशन स्फीयर जो हिस्सा आयनाइज हो जाए, कोऑर्डिनेशन स्फीयर जो हिस्सा आयनाइज ना हो, कोऑर्डिनेशन नंबर कितने नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहे हैं, नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ठीक, इतनी चीजें। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे क्या है। कोऑर्डिनेशन एंटिटी, मैं वहाँ पर उन्होंने शब्द यूज किया है कोऑर्डिनेशन एंटिटी, हमने वर्ड क्या यूज किया था, कोऑर्डिनेशन स्फीयर। मैं अब डेफिनेशन लिख चुका हूँ तो बहुत ज्यादा मुझे बताने की जरूरत नहीं। कोऑर्डिनेशन एंटिटी या कोऑर्डिनेशन स्फीयर क्या होता है, ये सेंट्रल मेटल एटम आयन जो ऐसे ऐसे करके था, उसमें सेंट्रल मेटल मेटल होता है प्लस लिगेंड्स होते हैं, तो मेटल एटम आयन और लिगेंड्स इनको पूरा कंबाइन करके क्या बन के आता है, कोऑर्डिनेशन एंटिटी, जो कि नॉन आयनाइजेबल होता है। तो यहाँ थोड़ा गलत गलत नहीं है, मतलब थोड़ी अच्छी लैंग्वेज में नहीं लिखा है, आसान वाली। आप सीधे ये बोलो कि that part of complex compound which is non ionizable and put into the square bracket, जिसको हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं और जो नॉन आयनाइजेबल पार्ट होता है उसे कोऑर्डिनेशन एंटिटी कहते हैं। आसान सी भाषा में, काहे के लिए परेशान हो। एग्जाम्पल देखो, जैसे ये है, अब इतना हिस्सा क्या है, ये हिस्सा है गया कोऑर्डिनेशन एंटिटी। क्यों? क्योंकि इसी के अंदर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन रहे हैं, इसी के अंदर मेटल और लिगेंड प्रेजेंट होते हैं और ये नॉन आयनाइजेबल है। आगे देखो, जैसे ये है कोऑर्डिनेशन एंटिटी, ठीक है। Next, central metal atom ion क्या थे, अभी बताया था मैंने, सेंट्रल एटम आयन ऑब्लिक देखो देखो दिया भी है, अंदाजा लग गया होगा। ये कोऑर्डिनेशन एंटिटी के अंदर प्रेजेंट होता है और होते क्या है, मैंने बताया था क्या होते हैं, जो इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करते हैं, जो एक्सेप्ट करते हैं, जो एक्सेप्ट करते हैं क्या भैया, इलेक्ट्रॉन पेयर्स किससे, फ्रॉम लिगेंड्स। जो लिगेंड से इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करते हो उनको बोलते हैं जैसे यहाँ पर निकल, डी ब्लॉक का मेटल होता है जनरली, ठीक, ये भी बता रखा था मैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। चलो क्वेश्चन बता बताओ, आंसर क्या आएगा? नॉर्मल क्वेश्चन
कोबाल्ट.
Cobalt.
हाँ कोबाल्ट, बिल्कुल बच्चों वाले क्वेश्चन हाँ बच्चों वाले क्वेश्चन चालू कर रहा हूँ क्योंकि कोबाल्ट नाम ही दिख रहा है तो आइडिया लग ही जाएगा कोबाल्ट।
Cobalt.
वैसे स्ट्रक्चर जब देखोगे तो पता चल जाता। अगला देखो। Coordination number of Fe of potassium ferrocyanide में लिख दे रहा हूँ। F E F E C N का होल सिक्स
Six.
Six.
हाँ कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स अभी आगे चल के बताऊँगा कि हमेशा यही देख के मत बताया करना, इससे कभी कभी धोखा भी खा जाओगे, लेकिन अभी काम चल जा रहा है, अभी सिक्स है, ठीक है, आगे, ठीक है। अब लिगेंड्स के कुछ टाइप बता देता हूँ, फिर मैं आपको थोड़ा जल्दी फ्री कर दूँगा आज, ठीक है। लिगेंड्स के टाइप में देखो कई तरीके के लिगेंड्स होते हैं। लिगेंड्स होते क्या हैं, जो इलेक्ट्रॉन पेयर देते हैं, जैसे यहाँ सीओ यहाँ पर सीएन, ये लिगेंड्स हो गए जो इलेक्ट्रॉन पेयर देते हैं। किसको देते हैं इलेक्ट्रॉन पेयर बता दो बच्चों, किसको इलेक्ट्रॉन पेयर देते हैं?
Central atom.
हाँ सेंट,
Metal atom.
Central metal atom.
फिर से कोई कोई भी बच्चा पूरी लाइन नहीं बोला, सेंट्रल मेटल एटम और आयन, ठीक है। सिखाने के लिए बैठा हूं इसलिए क्योंकि कोई गलती ना निकाल पाए, इसलिए इसलिए पूरा वर्ड बोलो। अच्छा, लिगेंड क्या होते हैं? ये कोई मॉलिक्यूल होते हैं या आयन होते हैं जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाते हैं मेटल एटम आयन के साथ in the coordination compound. Ligands electron pair donor होते हैं जो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं, ठीक है। लिगेंड्स के डिवीजन किया गया, कुछ चार्ज होते हैं कुछ न्यूट्रल होते हैं। देख किस बेसिस पे किया गया, चार्ज के बेसिस पे कर रहे हैं, तो कुछ चार्ज हैं कुछ न्यूट्रल होते हैं। चार्ज में भी दो आ जाएंगे, या तो पॉजिटिव चार्ज होगा लिगेंड के ऊपर या तो नेगेटिव चार्ज होगा, और न्यूट्रल हो गए। तो देखिए ये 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 क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है, चार्ज की बेसिस पे। लिगेंड्स को चार्ज की बेसिस पे यहाँ क्लासीफाई कर रहा हूं, या तो चार्ज या तो न्यूट्रल। चार्ज में भी दो, पॉजिटिव या तो नेगेटिव। पॉजिटिव लिगेंड्स के कुछ नाम दिए गए हैं, अभी बहुत टेंशन मत लेना, वो धीरे धीरे याद होते चले जाएंगे अपने आप। जब तुम नेमिंग करना चालू करोगे ना यूपीएससी, तो जैसे रैंडमली यूज होते रहेंगे याद हो जाएगा। इसको बोलते हैं हाइड्रोजीनियम आयन, कठिन नहीं है, अलेवन में पढ़ा होगा नहीं, आगे चल के पढ़ोगे। N H two N H two organic compound है, ये यूज आएगा आगे चल के। इसको बोलते हैं हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन में जब H plus जोड़ दो तो EM तो लगा ही देते हैं ना, हाइड्रोजीनियम। जैसे हाइड्रोनियम लगा देते हैं, हाइड्रो का मतलब वाटर, वाटर में जब H plus डालो तो वाटर में जब H plus डालो तो क्या बना देता है ये ना, तो उसको हाइड्रोनियम बोलते हैं, तो उसको हाइड्रोजीनियम बोलेंगे। तो हाइड्रोजीनियम जब भी बोले तो N H two N H two को हाइड्रोजन कहते हैं, तो हाइड्रोजीनियम मतलब एक H plus add हो जाएगा। जब कभी नाम आएगा तो इसका नाम कैसे लिया जाएगा आईयूपीएसी के दौरान, उसको हाइड्रोजीनियम ही पढ़ेंगे। अगला नाइट्रोसिनियम, जब भी पॉजिटिव चार्ज होता है तो ईएम लगा दिया जाता है। ये अभी रूल्स होते हैं, मैं रूल्स डिस्कस करूंगा आपसे। अधिकतर तुम देखोगे कि लिगेंड्स जब मैं जब पॉजिटिव चार्ज होता है तो ईएम वर्ड मिल जाता है, तो नाइट्रोसियम।
अगला नाइट्रोनियम NO2 nitronium, ठीक है, तो ये कुछ पॉजिटिव चार्ज लिगेंड है। देखो बड़ा अजीब लगेगा ना तुमको, खुद बेचारे गरीब हैं, खुद के पास पॉजिटिव चार्ज है, मतलब इलेक्ट्रॉन की कमी है, लेकिन तब भी इलेक्ट्रॉन देते हैं वो लोग। होते हैं कुछ दयालु, मेरे जैसे देखो दयालु, पैसा नहीं है, बहुत गरीब है, लेकिन दूसरों को कितना हम दान देते हैं, है ना बेटा आयुष्मान, ऐसा है कि नहीं बेटा? हाँ वेरी गुड। तो मतलब ऐसा हो सकता है कि भाई पैसा ना हो लेकिन दूसरों को दान दे सकते हैं, तो ऐसा ही कुछ यहाँ भी है। तो मतलब ये इलेक्ट्रॉन की कमी के तौर पे कंसिडर किए जाएँगे, लेकिन तब भी ये इलेक्ट्रॉन देते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर, सॉरी इलेक्ट्रॉन नहीं। कुछ निगेटिव लिगेंड्स होते हैं, कुछ जो अच्छे अच्छे निगेटिव लिगेंड्स थे वो यहाँ पर आपके सामने प्रेजेंट किए गए हैं। निगेटिव लिगेंड्स में देखो जैसे सी एन माइनस, इसको पढ़ेंगे कैसे, साइनो। अब थोड़ा ध्यान दो, कुछ बोर्ड में सीबीएसई बोर्ड और आईएससी बोर्ड में थोड़ा बदलाव किया गया है। कहीं कहीं इसको साइनो बोलते हैं, कहीं कहीं इसको साइनिडो पढ़ते हैं। दोनों सही हैं, दोनों पे नंबर मिलेंगे आपको, परेशान मत होइएगा, ठीक है। तो साइनो भी पढ़ते हैं, साइनिडो भी पढ़ते हैं। जैसे इसका हेलाइड नाम है तो इसको हेलिडो पढ़ते हैं। एक्चुअली रूल क्या होता है, रूल भी मैं डिस्कस कर लूंगा कि नाम के बाद अगर आइड हो, एट हो, आइट हो, तो उसका ई हटा के हम ओ जोड़ देते हैं। कुछ हल्का फुल्का रूल ये एक पहला। तो नाइट्रीटो, जैसे नाइट्राइट हो गया तो हमने ई हटाया ओ जगा दिया, नाइट्रेटो। नाइट्रेटो ए है बट टी है, ई हटाया ओ लगा दिया, यहाँ यहाँ ई हटाया, यहाँ ई हटाया। हाइड्रोक्साइड है तो हाइड्रोक्सो, ये थोड़ा अलग ही रूल, आइड हट गया, देखो आइड, ये आइड पूरा हट गया, आइड हट के सीधे क्या गया हाइड्रोक्सो। अमीनो, कुछ अमीडो, मतलब कुछ देखिए सब में रूल नहीं है, मैं थोड़ा थोड़ा बता रहा था। तो कहीं कहीं हैलाइड की जगह हैलिडो पढ़ते हैं, हैलिडो का मतलब क्लोरिडो, ब्रोमिडो, ये भी चल रहा है, जो लिखा है ये भी सही है। मैंने कहा कि कुछ बोर्ड में वैसा भी यूज करते हैं, कुछ लोग ऐसे यूज करते हैं, तो आइडो, ब्रोमो, क्लोरो, फ्लोरो ये यूज करो, नहीं तो तुम ये भी यूज कर सकते हो, क्लोरिडो की जगह पर ये यूज किया गया। जैसे हम अभी एक एग्जाम्पल दिए थे ना, तो वहाँ क्लोरिडो लिखा था, जैसे ब्रोमिडो, ब्रोमिडो यूज करते हैं। तो ये कुछ नाम है, इनके सबके ऊपर निगेटिव चार्ज है, देखो माइनस वन माइनस वन, तो देखो निगेटिव चार्ज है, अगर निगेटिव चार्ज है तो मतलब they come under the category of negative ligands, वो निगेटिव लिगेंड्स में आ जाएंगे। चार्ज भी आगे चल के ये बड़ा काम का रोल है, देखो ये माइनस वन वाले हैं, अभी आगे जाओगे तो कुछ माइनस टू वाले मिलेंगे, तो वो चार्ज के बेसिस पे भी क्लासीफाई करेंगे। जैसे सल्फाइड पढ़ेंगे सल्फीडो, सल्फेट सल्फाइट पढ़ेंगे sulphito, sulphate sulphato, thiosulphate thiosulfato, carbonate carbonato, E हटाया ओ लगा दिया, अमाइड अमीडो, ई हटाया ओ लगा दिया, तो इन पे चार्ज देखो टू निगेटिव है।
कुछ लिगेंड्स न्यूट्रल होते हैं। अब सबके याद रखने पड़ेंगे क्योंकि न्यूट्रल चार्ज ये सब याद करने से ऑक्सीडेशन नंबर काम करेगा। देखिए जो जो बताते चल रहा ना वो रटना पड़ेगा। आप सर कैसे हैं कि हम टेबल बैठ के रटते रहेंगे? नहीं। आप एक काम करोगे कि धीरे धीरे नेमिंग के दौरान यूज़ करते रहोगे, अपने आप याद हो जाएँगे। कुछ के नाम बिल्कुल अलग होते हैं, जैसे अमोनिया का अमीन, वाटर का एक्वा एक्वा यूज़ करते हैं। एक्वा तो बहुत कम जगह मैंने देखा, वैसे एक्वा ही यूज़ करते हैं। Nitric oxide, nitrosyl, carbon monoxide, carbonyl, thiocarbonyl thiocarbonyl, phosphine, phosphine. तो ये सब इसके देखिए इधर लिखा ये ये नाम, ये है वो ये है लिगेंड्स, और ये है कि कॉम्प्लेक्स के अंदर नाम लिया कैसे जाएगा। मतलब ये होता ना कि तुम्हारा नाम भले ये हो, यहाँ तुम्हारा ये नाम हम लेंगे, बात खत्म। तो कभी कभी लोग स्कूल में नाम बिगाड़ देते हैं सबका, कहते हैं तुमको हो गए फला, तुमको कहेंगे हम यही जो मर्जी वो कर लो। तो वैसे ही यहाँ रूल बनाया कॉम्प्लेक्स कंपाउंड ने कि कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में इनका नाम ऐसे ही पढ़ा जाए, ठीक। और भी न्यूट्रल लिगेंड्स थोड़े अच्छे देख लो, मतलब थोड़े कठिन टाइप के, तो ट्राईफिनाइल फॉस्फीन, ट्राईफिनाइल फॉस्फाइन पढ़ते हैं, ये थायोयूरिया, थायोयूरिया ही पढ़ते हैं, पेरेडीन, पेरेडीन कहते हैं, इसको कहीं कहीं ऐसे ही लिखा जाता है पीवाई, तो कई कॉम्प्लेक्स के अंदर इसको पीवाई ऐसे ही लिखा तुम देखोगे ऐसे ही। अब बताओ जल्दी से, फिर आप आज की क्लास में यहीं पे फ्री कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि अगले दिन मैं रखूंगा जिसमें थोड़ा गैप रहेगा। A ligand in a complex compound, इस कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में लिगेंड कौन है?
C C S.
सी, सी का आएगा, डी का है नहीं होगा भाई, इतनी जल्दी किस लिए है भाई? लिगेंड्स तो ये भी है, लिगेंड्स ये भी है, तो आंसर क्या आएगा? बी एंड सी। ध्यान दो, मेटल को छोड़ के जो भी बचता है लिगेंड्स होते हैं। लिगेंड्स क्या होते हैं बताइए इन चारों में से, लिगेंड्स क्या होते हैं इन चारों में से?
Sir C electron donor.
हाँ सी, हाँ बिल्कुल सही, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर, वो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर होते हैं।
Electron pair donor.
Electron pair donor and Lewis base भी होते हैं, दोनों सही, क्योंकि इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर को ही लुईस बेस कहते हैं। तो अब यही कंफ्यूजन हो जाता है मल्टीपल ऑप्शन में, कभी कभी जब माना कंपटीशन में जाते हैं ना तो कोई एक छोड़ देते हैं लोग, तो इसलिए ध्यान दो दोनों पे, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनर भी होते हैं और लुईस बेस भी होते हैं। अब कुछ ये हो गए, हाँ कितने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं, ये क्लासिफिकेशन एक और कर दूं फिर फिर भेजता हूं आपको। कोई कितने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करता है उस बेसिस पे भी होता है। मतलब एक और डिवीजन आया, वो डिवीजन क्या आया, नंबर ऑफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड, कोई कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है अकेले, उस बेसिस पे भी बांटा गया। जैसे बाइडेंटेट, ट्राइडेंटेट, पॉलीडेंटेट, अगर कोई दो बना रहा है तो ये इकलौता, ये ऑक्सलेट, इसको ऑक्सलेट बोलते हैं, ऐसे लिखा जाता है C two O four two minus, ये ऐसे लिखा जाता है। तो ये ऑक्सलेट अकेले दो बॉन्ड बनाता है, तो इसको बाइडेंटेट की कैटेगरी में लाएंगे इस लिगेंड्स को। ऑक्सलेट के बाद ये देखो, इसको हम बोलेंगे अमीनो एसिड, अमीनो और एसिड, ये एसिडिक ग्रुप है तो ये भी बाइडेंटेट की कैटेगरी में आता है। क्यों बाइडेंटेट की कैटेगरी में आता है? क्योंकि दो अकेले कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, तो इनको बोलते हैं अमीनो एसिड में ग्लाइसिनेट आयन इसका नाम है, ठीक है। अमीनो एसिड इसलिए बोला क्योंकि अमीन ग्रुप है और एसिड ग्रुप है, इसलिए अमीनो एसिड का एक टाइप है ग्लाइसिनेट आयन। तो बाइडेंटेट है, कोई कितने बॉन्ड बनाता है अकेले। अब इसको देखो, ये मेटल के साथ कितने बॉन्ड बना रहा है, मेटल यहाँ पर मैं बना दे रहा हूँ, ये मेटल के साथ तीन कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, तो ट्राइडेंटेट है। तो वो धीरे धीरे याद करना पड़ेगा। इसका नाम है ईडीटीए, अभी पढ़ोगे आगे चल के, ईडीटीए इथाइलिन डाइमीन टेट्राएसिटेट, बहुत कठिन नहीं है देखो, क्योंकि इथाइलिन डाइमीन है, इथाइलिन का मतलब एथ का मतलब दो कार्बन है ना, डाइमीन का मतलब नाइट्रोजन तो आ ही जाएगा भाई, डाइमीन का मतलब नाइट्रोजन तो आ ही जाएगा ना, टेट्राएसिटेट तो दो एसिटेट इधर, दो एसिटेट इधर, दो एसिटेट इधर आ गए, दो एसिटेट इधर आ गए और दो एसिटेट इधर आ गए, तो ये इसका स्ट्रक्चर बन गया। और जब इसको कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाना होता है तो ये छह बनाता है, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, एक यहाँ से, और प्लस इनके पास लोन पेयर भी रहता है, तो लोन पेयर के थ्रू भी इलेक्ट्रॉन देते हैं, तो टोटल अकेले ये छह बनाता है, इसलिए इसको बोलते हैं हेक्साडेंटेट। हेक्साडेंटेट का मतलब कोई कितने बॉन्ड बनाता है, number of bond, monodentate, bidentate, tridentate, polydentate, दो से ज्यादा तो पॉलीडेंटेट। तो नंबर ऑफ बॉन्ड की बेसिस पे ये छह बॉन्ड बनाता है, इसलिए इसको हेक्साडेंटेट बोलते हैं। ईडीटीए की फॉर्म में ये शॉर्टकट में नाम लिया जाएगा। इसी में एक नाम और नहीं है, उस नाम को हम थोड़ा बता देते हैं तब आगे बढ़ते हैं। वो है ईएन। ईएन क्या बोलते हैं? इथाइलिन, हमको लगता है वही था, हाँ वही है, उसको बता देता हूँ, उसको थोड़ा अलग है। Ethylene diamine, one comma two diamine. इसमें दो कार्बन होते हैं, एक इधर एन एच टू, एक इधर एन एच टू, ये हो गया। तो एक इधर नाइट्रोजन, एक इधर, दो लोन पर, तो ये अकेले दो बॉन्ड बनाता है। तो ईएन जब नाम आएगा तो उसका नाम याद रखना, ethylene one comma two diamine. ये भी बाइडेंटेट आएगा। क्यों बाइडेंटेट के कैटेगरी में आएगा? क्योंकि ये दो कॉर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है, इसलिए बाइडेंटेट की कैटेगरी में आ रहा है। क्वेश्चन करिए, देन यू आर फ्री. बताइए इनमें से कौन मोनोडेंटेट है? बहुत सारे एग्जाम्पल नहीं जानते होगे, मैं बता दूं। अमीनो एसिड ध्यान रखो, वो क्या आता था, अमीनो एसिड किस कैटेगरी में आता था? बाइडेंटेट ना, तो इसको इसको हटा दिया हमने।
यस सर. Sir water molecule.
हाँ, वाटर मॉलिक्यूल, अमोनिया, अमोनिया भी हो जाता है बाइडेंटेट, अमोनिया मोनोडेंटेट आ जाता है, अमोनिया क्योंकि एक ही बॉन्ड बना सकता है। वाटर भी होता है मोनोडेंटेट में, लेकिन कभी कभी इसको दो लोन पेयर होने के कारण लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, बट यहाँ पर आंसर दोनों है, अमोनिया एंड वाटर मॉलिक्यूल, ठीक है। और पैराडीन भी है, पैराडीन भी अब छूट गया, अब देखोगे तो पैराडीन के स्ट्रक्चर में जब जाओगे तो नाइट्रोजन के थ्रू अकेले एक बॉन्ड बनाता है, तो तीन तीन आ गए।
कौन यहाँ बाइडेंटेट है? चलो देखें किसी को याद है बाइडेंटेट यहाँ पे। अमीनो था, एक याद ही था, ग्लाइसिनेट भी था, ऑक्सलेट भी था, पैरिडीन नहीं होता।
सर ऑक्सलेट है आयन भी है।
ग्लाइसिनेट।
हाँ तीनों होते हैं। तो देखो पहले देखो हम क्यों बहुत आगे भाग के जाएं, पहले यहीं पे छोटा छोटा रट लो, कौन बाइडेंटेट है, कौन पॉलीडेंटेट है, पॉजिटिव निगेटिव का क्या मतलब होता है, लीगेंड्स का क्या मतलब होता है, मेटल एटम आयन का क्या मतलब होता है। हमें दोबारा लेक्चर पे ना आना पड़े, ये बात ध्यान रखो, उसको दोबारा ना सीखना पड़े। तो आज की क्लास में यहीं तक रखता हूँ, नेक्स्ट क्लास में हम आगे थोड़ा सा कंटिन्यू स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आज का यहीं। देखिए प्यारे बच्चों, हमारे सामने जो लीगेंड्स हम पढ़ा रहे थे पिछली क्लास में, मैंने आपको बताया कि लीगेंड्स होते क्या हैं, उसी में मैं एक्सप्लेन भी कर रहा था कि लीगेंड्स जनरली वो होते थे जो मेटल एटम आयन को क्या करते थे, इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करने का काम करते थे। जो भी मेटल एटम आयन को इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं उनको लीगेंड्स बोलते हैं। एक बात और समझना, यहाँ पर हम लोग एक वर्ड यूज करते हैं कभी कभी डेंटेट। सर डेंटेट वर्ड क्यों यूज करते हैं? एक्चुअली होता क्या है, डेंटेट जब कभी बोलता है ना कोई तो ऐसा लगता है दांत की बात कर रहा है, और लगभग लगभग है भी वैसा। जैसे कि अगर मैं बात करूं माना कोई टंग है, अब टंग जो होती है वो टीथ से घिरी होती है, एक जो टंग होती है वो टीथ से घिरी होती है। हम लोग कहते हैं जो जबान होती है वो टीथ से सराउंडेड है, it is surrounded by the teeth. बिल्कुल वैसे यहाँ भी होता है, जो मेटल एटम आयन होता है वो चारों तरफ से लीगेंड से क्या होता है, घिरा होता है। Metal atom ion is surrounded by the ligands. तो हम लोग कभी-कभी लीगेंड्स को टीथ के साथ रिलेट करते हैं, और जब टीथ के साथ रिलेट करते हैं तो लीगेंड्स के साथ एक वर्ड यूज कर दिया जाता है कभी-कभी डेंटेट। अब कोई कितने इलेक्ट्रॉन पेयर देगा उस बेसिस पे हम कभी-कभी मोनोडेंटेट, बाइडेंटेट, ट्राइडेंटेट, पॉलीडेंटेट ये वर्ड बोलते हैं। मन में अगर आए कि डेंटेट वर्ड आया कहाँ से, तो वो एक फीलिंग हमने समझाई कि कहाँ से वो आया है। डेंटेट का मतलब कोई कितने इलेक्ट्रॉन पेयर देता है, किसको देता है, मेटल एटम आयन को। आपने पिछली क्लास में सीखा कि जो इलेक्ट्रॉन पेयर देता है वो डोनर मतलब लीगेंड्स, और जो एक्सेप्ट करता है वो मेटल एटम आयन होते हैं, ठीक है। इसी में लीगेंड्स में आपको आइडिया लग गया होगा कि भैया जो मेटल एटम आयन के बाद जो सीएन है यहाँ पर वो लीगेंड्स है, यहाँ जो सीओ है वो लीगेंड्स है। चलिए, तो मतलब ligands generally electron pair donor होते थे, जिनका काम इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने का होता था। लीगेंड्स को मैंने पिछली क्लास में डिवाइड किया था, चार्ज न्यूट्रल, चार्ज में दो होते थे, पॉजिटिव और निगेटिव, न्यूट्रल आपके हो गए थे। पॉजिटिव लीगेंड्स की एक टेबल आपके सामने आई थी कि इनमें सब में जो होता है जनरली ईएम लगता है, हमेशा ईएम वर्ड के साथ शुरू होता है। कॉम्प्लेक्स में उनका नाम क्या लिया जाएगा ये आपको याद करना था, पहले ही बोल दिया गया था। निगेटिव लीगेंड्स की भी आपको पूरी बारे में बताया गया। अच्छा एक बात याद रखना, जिसके ऊपर जितना निगेटिव चार्ज हो, जिसके ऊपर जितना निगेटिव चार्ज हो वही उसका ऑक्सीडेशन नंबर भी होता है, ये याद करना पड़ेगा अभी आगे चल के।
मैं पूछूँगा कि क्लोराइड आयन का कितना ऑक्सीडेशन नंबर होता है तो माइनस वन, ब्रोमाइड का माइनस वन, नाइट्रेट का माइनस वन, हाइड्रोक्साइड का माइनस वन, अमीनो का माइनस वन, चार्ज के बराबर होता है, आसान रहेगा। वैसे ऑक्सीडेशन नंबर कई अनदर फैक्टर पे डिपेंड करता है, लेकिन ये बहुत अच्छा है, जिसपे जितना चार्ज है उसका वही ऑक्सीडेशन नंबर है। तो चार्ज याद करते चलो, उससे ऑक्सीडेशन नंबर भी याद रहेगा। और उसको क्या नाम दिया जाता है नेमिंग के दौरान, वो भी यहाँ पर है। बताया मैंने उस दिया भी था कि आइड एट जो सल्फाइड होता है, आइड होता है, इनको सब में से ई हटा के ओ लगा दिया जाता है, ऐसे करके। निगेटिव लिगेंड्स में जिन पर निगेटिव माइनस टू चार्ज होता है, इनका सबका ऑक्सीडेशन नंबर कितना होगा, माइनस टू। मैं पूछूँगा sulphate oxidation number minus two, ठीक, sulphite oxidation number minus two, ठीक, thiosulphite oxidation number minus two, ये सब याद होना चाहिए। न्यूट्रल लिगेंड्स, न्यूट्रल लिगेंड्स के नाम बिल्कुल अलग तरीके से लिए जाते हैं, मतलब बिना रूल के कभी कभी, जैसे अमीन हो गया, एक्वा हो गया, नाइट्रोसिल हो गया, ये सब, ठीक, वाटर को एक्वा कहते हैं, याद भी हो जाता है वाटर का एक्वा गार्ड के नाम से। न्यूट्रल लिगेंड में कुछ अच्छे लिगेंड्स समझाए गए थे, ये सब बातें पिछली क्लास में आपको सिखाई मैंने, बताया भी, डिस्कस भी किया। इसके बाद चले आगे चलते हैं। ये मैंने बताया था कि जो दो इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करते हैं उनको बाइडेंटेट बोलते हैं। जैसे ये ये कौन है, ऑक्सलेट आयन। ऑक्सलेट आयन जो होता है वो क्या होता है, बाइडेंटेट। क्यों बाइडेंटेट होता है? क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन पेयर देता है। यहीं पे अगर तुम इसको देखो, ये अमीनो एसिड है, इसको हम क्या कहेंगे, अमीनो एसिड कहेंगे। क्यों अमीनो एसिड कहेंगे? क्योंकि अमीन है और एसिडिक ग्रुप है, तो एक यहाँ से निगेटिव चार्ज से बॉन्ड बनाता है और एक लोन पेयर से बॉन्ड बनाता है, तो ये दो कॉर्डिनेट बॉन्ड बनाता है, इसलिए ये भी बाइडेंटेट है। सर बाइडेंटेट कौन? जो दो कॉर्डिनेट बॉन्ड बनाए, किसके साथ? मेटल एटम आयन के साथ, उनको बोलते हैं बाइडेंटेट। ठीक जी। ट्राइडेंटेट जो तीन बनाए, छह जो बनाता है, जैसे इसका नाम किसी को पता है, इसका नाम पिछली बार क्या दिया गया था, जो ये बनाया है कॉम्प्लेक्स, इसका नाम हमने कुछ बताया था,
EDTA
हाँ एडीटी। देखो याद तो करना पड़ेगा बच्चा, याद नहीं करोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। इथाइलिन डाइमीन टेट्राएसिटेट, ये अकेले छह कॉर्डिनेट बॉन्ड बनाता है मेटल आयन के साथ, चार तो निगेटिव चार्ज से और दो लोन पेयर के थ्रू, यहाँ दो लोन पेयर होते हैं उनके थ्रू बॉन्ड बनाता है, तो इसीलिए कौन सी कैटेगरी में आ जाता है, ये हेक्साडेंटेट की कैटेगरी में आ जाता है। कोई भरोसा नहीं कि क्वेश्चन दे दे कि पहचानो इनमें से कौन हेक्साडेंटेट लिगेंड है, तो कुछ फेवरेट तो याद होनी चाहिए जो ज़्यादा बार बार यूज होते हैं। इसके बाद ये सब तो बच्चों वाले क्वेश्चन थे, आप लोगों को आते थे, हम इसके आगे बढ़ते हैं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। हमने अभी एक बात बोली कि लिगेंड्स कितने चार्ज के बेसिस पे तो डिवाइड कर ही लिया था, लेकिन इसके साथ साथ ये जो मोनोडेंटेट पॉलीडेंटेट होता है, ये डिवीजन कभी-कभी किस बेसिस पे किया जाता है कि कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है।
तो जितने भी नंबर ऑफ़ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा, उस बेसिस पे हम मोनोडेंटेट या पॉलीडेंटेट या बाइडेंटेट या ट्राइडेंटेट बोलेंगे। इनको मोनोडेंटेट, वही सेम एग्जांपल आ गए। मोनोडेंटेट क्यों कहते हैं? क्योंकि एक बॉन्ड बनाते हैं। देखो ये याद करना पड़ेगा। क्यों याद करना पड़ेगा? ये क्योंकि बहुत जगह पर यूज़ पड़ेगा ऑक्सीडेशन नंबर के अलावा बहुत जगह पर, इसलिए ये याद रखना पड़ेगा कि मोनोडेंटेट कौन है। ये सब एक एक ही बॉन्ड बनाते हैं। अब अच्छी बात इनकी सबकी क्या है कि ये मोनोडेंटेट तो है ही, प्लस इनका ऑक्सीडेशन नंबर भी माइनस वन है। इनका सबका ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो जाएगा? माइनस वन, चार्ज के इक्वल। स्पीसीज का ऑक्सीडेशन नंबर चार्ज के इक्वल होता है। अब इन दो नामों पे आ जाओ, इन दो नामों पे, ये दो नामों आ जाओ। एक्चुअली कुछ लिगेंड ऐसे आएँगे, इनको बोलते हैं एम्बिडेंट लिगेंड, अभी आगे चल के आएँगे। ये नाइट्रोजन की तरफ़ से भी बॉन्ड बना सकता है और ये ऑक्सीजन की तरफ़ से भी बॉन्ड बना सकता है। ये NO2 जो दो तरफ़ से कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना पाए उनको बोलते हैं एम्बिडेंट लिगेंड। भी हेडिंग आ जाएगी। इनके नाम पे ध्यान दो। जब इनका नाम आईयूपीएसी में लिखा जाएगा तो नाइट्रेटो एन या नाइट्राइटो ओ, देखो दोनों की स्पेलिंग क्या है? Same, both have the same spelling. लेकिन कई जगह पे, खासकर सीबीएसई बोर्ड की मैं बात करूँ तो वो लोग ऐसे लिखते हैं नाइट्रीटो नाइट्रेटो, वो एन वन नहीं लगाते हैं। तो कई जगह पर ऐसा भी यूज़ आ जाएगा कि नाइट्रीटो नाइट्रेटो ऐसे करके यूज़ कर लेंगे, तो वो भी हम आपको ज़िक्र करेंगे, बस बताते चल रहे हैं बीच बीच में। बाइडेंटेट में कुछ अच्छे देख लो, पहले मैं उनकी बात करूँगा जो ज़्यादा यूज़ होने वाले हैं, फिर बाद में जैसे ऑक्सलेट, तुम्हें याद करना ही पड़ेगा, ये यूज़ होता है बहुत ज़्यादा, जब भी नाम लिखा जाएगा तो ऑक्सलेटो के तौर पे ये यूज़ होते हैं। एसिटाइल एसीटोनेट यूज़ होता है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं है, उससे ज़्यादा तो ये यूज़ होता है ग्लाइसिनेट आयन। ग्लाइसिनेट आयन कई जगह पर मैंने देखा जी एल वाई लिख के काम चला ले जाते हैं। तो ये सब बाइडेंटेट है, आपके सामने है, याद आपको करने ही करने हैं, इसलिए बताया जा रहा है। पेंटाडेंटेट बहुत रेयरली यूज होता है, हाँ ईडीटीए काफ़ी बार यूज होता है, इसलिए इसको याद करना पड़ेगा। अब हमको जरा बताओ ओ एच माइनस को कॉम्प्लेक्स में हम क्या नाम देते होंगे? देखें किसकी नज़र तेज थी, इसको याद हुआ होगा। वैसे आइडिया लगा भी लोगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं। कुछ भी देखो, हाइड्राइड तो नहीं कहते होंगे, हाइड्राइड तो इसको कहते हैं, हाइड्रोक्सो बोलते होंगे।
Sir hydroxo. Hydroxo.
हाँ बिल्कुल सही, एक आइडिया लग जाता है, अगर देखे होते तो आइडिया जल्दी बता देते। इथाइलिन डायमीन
Bidentate.
Bidentate, बिल्कुल सही। ई एन, ई एन मैंने पढ़ाया था, कैसा होता था ई एन?
बाइडेंटेट।
ई एन कुछ फॉर्मूला ऐसा होता था, C H two C H two N H N H. मैं बिल्कुल बच्चों बच्चों से पढ़ाना चालू कर रहा हूँ जिससे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रहे। ये बाइडेंटेट होता है तो बाइडेंटेट हो गया।
एम्बिडेंट मैंने बताया था एम्बिडेंट लिगेंड और चिलेट रिंग इनके बारे में अब डिस्कस करेंगे। एम्बिडेंट लिगेंड वो होते हैं जिसे हम बोलते हैं दो धारी तलवार, जो दो तरफ़ से अटैक कर सके। तो वैसे यहाँ पर भी ये दो साइड से अटैक कर पाएँगे। मेटल एटम आयन के साथ कॉर्डिनेट बॉन्ड बनाना है तो कभी कभी ये नाइट्रोजन की तरफ़ से भी बॉन्ड बना सकता है और ऑक्सीजन की तरफ़ से भी बना सकता है। कोई बोले क्यों? ड्यू टू रिजोनेंस आप जब ऑर्गेनिक में जाओगे तो पढ़ोगे रिजोनेंस के कारण इलेक्ट्रॉन पेयर ये जो, ये देखो, एक बार डबल बॉन्ड यहाँ आया, फिर डबल बॉन्ड की जगह बदल गई तो ये तो मालूम ही है ना कि किसके कारण होता था रिजोनेंस के कारण। तो ड्यू टू रिजोनेंस कभी कभी क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी चेंज होती रहती है। फ़िलहाल वो अभी छोड़ो, अभी मुद्दे पे आओ, क्या है बिना मतलब कंफ्यूज करने आपको। एम्बिडेंट लिगेंड कोई पूछे क्या होता है तो एम्बिडेंट लिगेंड्स हम कहेंगे those ligands which can form जो क्या कर सकते हैं which can form coordinate bond from more than one site जो एक से ज़्यादा साइट की तरफ़ से कॉर्डिनेट बॉन्ड बना सकते हैं with metal atom ion with metal atom और आयन उसके साथ एक से ज़्यादा साइड से अगर कॉर्डिनेट बॉन्ड बना पाए तो उसको एम्बिडेंट लिगेंड कहते हैं। एम्बिडेंट लिगेंड हो गया। अच्छा एम्बिडेंट लिगेंड कई तरीके के होते हैं, जैसे कई तरीके का अभी तो डिफिनेशन यहाँ पर लिखी गई है कि ऐसे लिगेंड जिसमें दो से ज़्यादा, दो या दो से ज़्यादा डोनर एटम होते हैं, दो या दो से ज़्यादा तरफ़ से वो बॉन्ड बना सकते हैं, जैसे ये नाइट्रोजन तरफ़ से बनाया, ऑक्सीजन की तरफ़ से बनाया, ठीक। अगर एन एन की तरफ़ से डोनेट करेगा तो उसको हम नाइट्रेटो एन पढ़ेंगे, ओ की तरफ़ से अगर डोनेट करेगा तो नाइट्रेटो ओ पढ़ेंगे, ये भी याद रखिएगा। जैसे थायोसाइनाइड थायोसाइनाइड ये भी एम्बिडेंट लिगेंड है, ये इधर से भी बना सकता है, नाइट्रोजन की तरफ़ से बना सकता है। तो अगर इधर से बॉन्ड बनाएगा सल्फ़र की तरफ़ से तो थायोसाइनेटो पढ़ेंगे, उधर से बनाएगा तो आइसो आइसोथायोसाइनेटो पढ़ेंगे अगर नाइट्रोजन तरफ़ से बनाएगा। तो कुछ एम्बिडेंट लिगेंड तो याद होने ही चाहिए आप लोगों को। चलिए इसके बाद आगे थोड़ा सा चलते हैं। इसके बाद जैसे साइनाइड है, it is also ambident ligand. इस एम्बिडेंट लिगेंड में अगर कार्बन की तरफ़ से बनाएगा तो साइनो या साइनिडो, और नाइट्रोजन की तरफ़ से बनाएगा तो आइसोसाइनो या आइसोसाइनाइडो। तो ये कुछ एम्बिडेंट लिगेंड्स हो गए, तो इनको ये बारे में आपको पता होना चाहिए था। अब अगला आता है चिलेशन। चिलेशन वर्ड आता है क्लॉ से, मतलब एक तरीके से जो जबड़ा है वहाँ से ये शब्द बन के आया है, ग्रीक वर्ड से। Ligands lie around the central atom like the claw of lobster, केकड़े जैसा, मतलब केकड़े का जो हाथ वो नहीं होता है उसी, उसके जैसा। ये तो थोड़ा इधर उधर की थ्योरेटिकल बातें हो गई, हम मुद्दे की बात करते हैं। चलिए, आप ऐसे कहोगे कि when when a polydentate ligands, when a polydentate ligands, जब कोई पॉलीडेंटेट लिगेंड्स जो होता है form a close ring of four or more than four member ring member ring with central metal atom और आयन। सुनिएगा, जब कभी कभी पॉलीडेंटेट लिंग पॉलीडेंटेट लिगेंड्स जो होते हैं, वो एक क्लोज रिंग बनाते हैं चार या चार से ज़्यादा मेंबर की, किसके साथ? मेटल एटम आयन के साथ। देन दैट रिंग तो ऐसी कंडीशन में then that ring is known as उसे हम जानते हैं किस नाम से? चिलेट रिंग के नाम से। कुछ लोग उसको चिलेशन पढ़ते हैं, कुछ लोग अलग अलग तरीके से पढ़ते हैं, वो अपने अकॉर्डिंग देखिएगा चिलेट रिंग और उस चिलेट रिंग के कारण क्या होगा? And due to this and due to this and इसके कारण क्या होगा? कॉम्प्लेक्स गेट्स जिसके कारण क्या होगा? कॉम्प्लेक्स गेट एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी इसके कारण कॉम्प्लेक्स जो होगा उसको क्या मिलेगी? एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी मिलेगी। This phenomenon is known as this process is known as या this effect is known as chelation effect अब मैं समझाता हूँ, ये तो मैंने लिख दिया जिससे आपको थोड़ा समझ में आए क्या कहना चाह रहा था। एक एग्जांपल से समझाता हूँ, साथ समझ में आ जाए। जैसे मैं एक लिगेंड्स ले लेता हूँ E N ethane one comma two diamine थोड़ा ध्यान देना। अब ये ethane one comma two diamine हमने बनाया, ethane one comma two diamine ऐसे बनेगा, ethane one comma two diamine ऐसे बनेगा। ये मेटल एटम आयन आयन हो गया, ये लोन पेयर इसके पास था, ये लोन पेयर इसके पास था। ई एन क्या होता है, बाइडेंटेट की मोनोडेंटेट?
बाइडेंटेट।
हाँ बाइडेंटेट। तो एक कॉर्नेट बॉन्ड वो इधर से बनाएगा और एक कॉर्नेट बॉन्ड वो इधर से बनाएगा, सीधी चीज क्लियर हो गई। तो अगर इस रिंग के अंदर देखो तो कितने मेंबर हैं दिख रहे हैं तुम्हें? पांच, एक दो तीन चार पांच। तो जब ये तभी तभी देखने को ज्यादा मिलता है जब पॉलीडेंटेट लिगेंड होते हैं, अधिकतर तब देखने को मिलता है। तो जब पॉलीडेंटेट लिगेंड जो होते हैं वो मेटल एटम आयन के साथ एक क्लोज रिंग बनाते हैं और क्लोज रिंग में चार या पांच या पांच से ज्यादा मेंबर की कोई एक रिंग होती है, उस रिंग को बोलते हैं चिलेट रिंग। और उस रिंग के कारण कॉम्प्लेक्स को स्टेबिलिटी भी एक्स्ट्रा मिल जाती है। सर ये कैसे? ये इसका आंसर तो तुम ही हमको खुद दोगे। हमको एक बात बताओ, एक केस कुछ ऐसा हो कि लिगेंड्स ऐसे जुड़े हो, एल वन एल टू और इधर जुड़ा हुआ है एल थ्री एल फोर, एक केस ऐसा है, और उसी में मैं इसको ऐसे जोड़ता कि यहाँ पर एल वन इससे जुड़ा और एल वन एल टू से भी जुड़ा हुआ है, इधर एल थ्री है और एल थ्री एल फोर भी जुड़े हुए हैं और एल थ्री एल फोर जो है वो आपस में भी जुड़े हुए हैं। तो बताओ कॉम्प्लेक्स में ज़्यादा स्टेबल कौन है? किसमें बॉन्ड को तोड़ना कठिन है, लिगेंड्स को हटाना कठिन है, इस इसमें कि इसमें?
इसको मैं पहला कैसे देना, उसको दूसरा, किसमें कठिन है? लिगेंड्स को दू, दूसरा ले हाँ दूसरे वाले केस में रिप्लेस करना लिगेंड्स को कठिन है मतलब कहीं ना कहीं कॉम्प्लेक्स ज़्यादा स्टेबल है।
सर दूसरे वाले केस में। केस टू
अगर लिगेंड्स को तुम हटा पा रहे हो तो कम स्टेबल है वो कॉम्प्लेक्स। तो तुम देख रहे हो कि चिलेट रिंग बनने से कॉम्प्लेक्स को एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी भी मिलती है। इस इफ़ेक्ट को कहते हैं चिलेशन इफ़ेक्ट। तो एग्ज़ाम में क्या आया है इस पर भी ध्यान देना, चिलेशन इफ़ेक्ट बोला है या चिलेट रिंग बोला है, तो उसके अकॉर्डिंग आप कंक्लूड करिएगा बात को। आप जब अभी लास्ट में इसके आओगे चैप्टर के एंडिंग में, तो दो कॉम्प्लेक्स बने हो, अब किसी में माना ईएन हो, किसी में नॉर्मल मोनोडेंटेट हो, सारे लिगेंड्स, पूछे कौन स्टेबल है तो ईएन वाला स्टेबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ईएन चिलेट रिंग बना सकता है। तो ये सब बातें ध्यान दीजिएगा। तो इस, इस इफ़ेक्ट को बोलते हैं चिलेशन इफ़ेक्ट। एक बात आगे बढ़ो। अब यही जो चीज हमने बोली है ये सब लिखा मिलेगा कि जब कोई बाइडेंटेट या पॉलीडेंटेट लिगेंड जो होता है वो दो या दो से ज्यादा डोनर की तरफ से मेटल एटम आयन के साथ जुड़ता है तो एक रिंग जैसा स्ट्रक्चर बनाता है, इसको बोलते हैं हम लोग चिलेट रिंग। और जो लिगेंड्स होते हैं उनको चिलेटिंग लिगेंड्स बोलते हैं। जैसे एक एग्जांपल उन्होंने यहाँ पर दिया, ठीक। एम अब इस बात का आंसर दो थोड़ा सभी लोग, देखिए कौन आंसर सही है। Ambident ligands contain
Sir option C.
option C. Ambident ligand क्या होते हैं कि दो डोनर एटम होते हैं but only one of them form a coordinate bond at a time. ये वर्ड थोड़ा लिख देना चाहिए था उनको, एट अ टाइम। मतलब दो डोनर एटम है तो जब दोनों दोनों एक साथ बना लें तो उसको बाइडेंटेट लिगेंड कहेंगे, लेकिन जब दो डोनर एटम हो और केवल एक ही कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाए, चाहे इधर से चाहे उधर से, तब हम उसको क्या बोलते हैं, एम्बिडेंट लिगेंड बोलते हैं, ठीक है। ब्रिजिंग लिगेंड्स हो जाते हैं। कभी कभी ब्रिजिंग लिगेंड्स हम उनको बोलते हैं जैसे माना मेटल एटम आयन आया, दो मेटल एटम आयन आए, ठीक। अब कुछ लिगेंड्स ऐसे होंगे जो दो मेटल एटम आयन को आपस में जोड़ने का काम करेंगे, वो ब्रिज का काम करेंगे। वो कैसा काम करेंगे, they work as a bridge, वो ब्रिज का काम करेंगे। जो दो मेटल एटम आयन को जोड़ने का काम करे उन लिगेंड्स को बोलते हैं ब्रिजिंग एटम्स। मतलब मोनोडेंटेट लिगेंड्स जो होते हैं वो साइमल्टेनियसली क्या करते हैं, अटैच करते हैं खुद को दो या दो से ज्यादा मेटल एटम आयन को, बीच में वो ब्रिज का काम करें, उनको बोलते हैं ब्रिजिंग लिगेंड्स। आप अपने हिसाब से लैंग्वेज बना सकते हो ब्रिजिंग लिगेंड्स का।
सर सर इसमें चिलेशन हो रहा है।
हाँ ना ना, इसे चिलेशन नहीं बोलेंगे। चिलेशन में सिंगल मेटल एटम आयन से जब पॉलीडेंटेट लिगेंड्स होता है, ठीक है, it is not a chelation.
Yes
तो आप क्या बोलोगे, bridging ligands can be defined as those ligands which can work as a bridge between the two metal atom ion और which join itself with two or more than two metal atom ion. वहाँ एक ही मेटल एटम आयन के साथ जब रिंग में नहीं थी उसको बोलते थे चिलेट रिंग।
अब अगली कहानी आई है कोऑर्डिनेशन नंबर। कोऑर्डिनेशन नंबर के डेफिनेशन पिछली क्लास में बताया था मैंने। क्या बताया था कि कितने नंबर ऑफ़ कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनते हैं। Number of electron pair accepted by metal atom ion, चाहे ऐसे कह लो या और आसान भाषा में लिखना हो तो सीधे number of coordinate bond, number of coordinate bond made by ligands. Ligands कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहे हैं, किसके साथ? With central metal atom ion. Central metal atom ion के साथ कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है उसी को बोलते हैं कोऑर्डिनेशन। यहाँ कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेंगे? छह। यहाँ कितने बनेंगे? चार। लेकिन सावधान, क्या सावधानी कि लिगेंड्स के नंबर देख के मत बताने लगना कोऑर्डिनेशन नंबर। पता चला एक क्वेश्चन ऐसे आ जाए, हमने लिखा क्रोमियम, यहाँ पर हमने लिखा वाटर की पावर टू, ई एन की पावर टू, ऐसे लिखा। अब यहाँ पर तुम गए, तुमने कहा यार लिगेंड्स तो यहाँ पर चार हैं, तो कोऑर्डिनेशन नंबर सर क्या चार होगा? क्या कोऑर्डिनेशन नंबर चार होगा? नहीं, गलत, क्योंकि ये मोनोडेंटेट था, ये अकेले एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाता था, तो दो यहाँ से हो गए, और ई एन बाइडेंटेट था तो ये अकेले दो बनाएगा, तो टोटल कितने बनाएगा? दो दूनी चार, और चार और दो कितने हो गए? छह, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो गया? सिक्स। तो ये गलती करने से बचिएगा। ईडीटीए आ जाएगा तो ईडीटीए अकेले बना देता छह, तो कितने कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनते हैं उसको बोलते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। आप नंबर ऑफ लिगेंड से कंफ्यूज मत होइएगा। अगर मोनोडेंटेट है सारे के सारे, सारे के सारे एक ही एक बना रहे हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड, तब तो वही हो जाएगा, जितने लिगेंड्स उतने ही coordination number. Otherwise bidentate tridentate में थोड़ा ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये बताया गया था पिछली क्लास में, पूरा सिखाया गया था कि जो हिस्सा स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखा होता है, जो नॉन आयनाइजेबल हिस्सा होता है, नॉन आयनाइजेबल हिस्सा होता है जो स्फीयर के अंदर लिखा होता है, जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखा होता है उसको बोलते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर। और जो हिस्सा बाहर लिखा होता है जो कि आयनाइजेबल होता है उसको बोलते हैं ionization sphere, that is known as ionization sphere. ये मैंने बताया हुआ है आपको। या फिर उसको हम काउंटर आयन भी कहते हैं, we also known as them counter ions, उसको काउंटर आयन भी कहते हैं। चलिए आगे बढ़िए। कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन, ये जो थ्री डी अरेंजमेंट होता है, थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट, ये तो पता ही है कि मेटल एटम आयन के पास चारों तरफ लिगेंड्स होंगे। भाई ये तो सबको पता है ना कि लिगेंड्स इसके चारों तरफ होंगे, लेकिन वो अपने को थ्री डी में अरेंज कैसे करेंगे सर? अरे मतलब क्या, मतलब ये क्या वो टेट्राहेड्रली अरेंज है? ये अरेंजमेंट पढ़ा था ना इलेवेंथ में, टेट्राहेड्रली अरेंजमेंट फॉर्म में है या कैसे हैं, या फिर वो स्क्वायर प्लेनर की फॉर्म में है, मेटल एटम आयन ऐसे है और चार लिगेंड्स इसके चारों तरफ ऐसे लगे हुए हैं और वो स्क्वायर प्लेनर बना रहे हैं अरेंजमेंट, या ऑक्टाहेड्रल बना रहे हैं, एक ऊपर एक नीचे भी हो जाए, छः छः। तो स्पेशियल अरेंजमेंट कैसा है? स्पेशियल अरेंजमेंट का मतलब स्पेस में, किसका? लिगेंड्स का, किसके अराउंड में? Around the metal atom ion, उसी को बोलते हैं कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन। एक नंबर में ये भी पूछते लेता है।
हम लोग अभी पिछली क्लास के ही पोर्शन में आगे बढ़ रहे हैं, जिस टॉपिक का नाम था इंपॉर्टेंट टर्म्स। कौन कौन से इंपॉर्टेंट टर्म आते हैं? उनमें से कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन आता है। कोऑर्डिनेशन पॉलीहेड्रॉन का मतलब होता है कि जो थ्री अरेंजमेंट होता है लीगेंड्स का मेटल एटम आयन के चारों तरफ़, उसको बोलते हैं coordination polyhedron. Square planar, tetrahedral, octahedral कैसे अरेंज है, that is known as coordination polyhedron. दो और डेफिनेशन आई, एक को बोलते हैं होमोलेप्टिक और एक को हेटेरोलेप्टिक। होमो का क्या मतलब होता था, पढ़ा था ना कभी तुम लोगों ने होमो का मतलब? What is mean by homo?
Same kind of.
हाँ, same kind, Same kind of.
same.
अगर सारे के सारे लिगेंड कॉम्प्लेक्स के अंदर सेम ही हो तो होमोलेप्टिक, जैसे सारे के सारे अमोनिया ही है लिगेंड्स तो होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स है। अगर लिगेंड्स अलग अलग हैं, डिफरेंट काइंड ऑफ, तो उसको हेटेरोलेप्टिक। तो there are two type of the complexes, division एक और हो गया। If all the ligands are of same kind, that is known as homoleptic complex. If the ligands are of different kinds, then that is known as heteroleptic complex. Next one, coordination number बताया जा चुका है, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर टू है, इसका कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है। तो ये तो एक सिंपल सी चीज है, number of coordinate bond bond mean. अब मैं एक बात सिखाने जा रहा हूं, आपके सामने एक स्क्रीन दिख रही होगी, टेबल दिख रही पूरी, कोई हाइड तो नहीं हो रहा है किसी को, कुछ भी दिख रहा है ना बेटा? अगर हाइड हो रहा तो मैं इसको सही करूं फिर टेबल,
सर हल्का सा लेफ्ट में हो रहा है।
चलिए मैं फिर वो उसको बता दूंगा, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ कि तुम लोगों को सिखाने जा रहा हूँ ऑक्सीडेशन नंबर निकालना। ये बड़ी काम की चीज है, क्योंकि हो सकता है मैं नेक्स्ट क्लास में आपको आईयूपीएसी सिखाऊं। इस चैप्टर में चाहे कॉम्पिटिटिव लेवल की बात करो, बोर्ड लेवल की बात करो, स्कूल लेवल की बात करो, आईयूपीएसी तो फिक्स ही फिक्स है। वो भी ये नहीं कि एक साल आया एक साल नहीं आया, ना ना ना, हर साल आएगा। तो आईयूपीएसी में ये बहुत बड़ा रोल निभाएगा। ये सब देखो आईयूपीएसी नेम लिखे गए हैं, मैं यहाँ पर आईयूपीएसी नेम नहीं सिखाने जा रहा हूँ। ये जो रोमन नंबर में लिखा है ना इसके अंदर, ये है ऑक्सीडेशन नंबर, किसका? मेटल का। तो मेटल का ऑक्सीडेशन नंबर कैसे निकलता है बस वो मैं तुमको सिखाऊंगा, कुछ एग्जांपल ले लेके अलग अलग, इसीलिए कुछ एग्जांपल लिखा। जैसे हमने एक एग्जांपल ले लिया K two Z N O H का होल फोर, जैसे हमने ले लिया माना टाइप वन। अब इसमें माना मुझे निकालना, मैं एक एक करके प्रैक्टिस करा दे रहा हूं। किसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालना है? जिंक का। सबके ऑक्सीडेशन नंबर तुम्हें याद होने चाहिए, खासकर कुछ तो तुमने रेडॉक्स चैप्टर में इलेवन में याद किया था। पोटेशियम का कितना होता है? प्लस वन, तो पोटेशियम का कितना होता है? प्लस वन होता है, बहुत सही। जिसका निकालना है उसे क्या मानते थे? एक्स। हाइड्रोक्साइड के कितना होता है? माइनस वन। सर ये कैसे बताऊं, ये तो अभी जब मैं लीगेंड नहीं पढ़ा रहा था तो लीगेंड में आया था O H minus one, hydroxide के ऊपर माइनस वन चार्ज था, मैंने बोला था जिस पे जितना चार्ज हो वही ऑक्सीडेशन नंबर, तो ऑक्सीडेशन नंबर हाइड्रोक्साइड का कितना हो गया? माइनस वन। और पूरे के ऊपर कोई चार्ज नहीं है, न्यूट्रल है तो जीरो। पूरा सॉल्व कर लिया तो सॉल्व करने पे ऑक्सीडेशन नंबर कितना निकला? टू। देखो इसीलिए तो पहले वाले का ऑक्सीडेशन नंबर कितना निकला था? टू निकला था। अब और भी प्रैक्टिस करा दे रहा हूँ, ऑक्सीडेशन नंबर एक बार हम सीख लीजिएगा, बार बार प्रॉब्लम करेगा फिर।
अब माना और भी कुछ कर लेते हैं, जैसे इस इस वाले का निकाल लेता हूँ, चलो थोड़े और भी प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे लिखा है अमोनियम, यहाँ लिखा है क्रोमियम, यहाँ लिखा है NH3 का होल ट्वाइस HCN का होल फोर, ऐसे। अब अमोनियम आयन का प्लस वन होता है, सर ये तो याद होना चाहिए था, अमोनियम याद नहीं किया तो वैलेंसी प्लस वन होती थी, तो पूरा अमोनियम प्लस वन ही होता है। क्रोमियम का निकालना है, मेटल का निकालना होता है तो एक्स। अमोनिया न्यूट्रल लिगेंड है, जो न्यूट्रल लिगेंड्स होते हैं उनका ऑक्सीडेशन नंबर ज़ीरो होता है, चार्ज ही नहीं तो ज़ीरो, ये भी याद रखना। न्यूट्रल में चाहे जितने हो, जैसे पेरिडीन था, वाटर था, अमोनिया था, तो जितने भी न्यूट्रल लिगेंड्स होते हैं उनका ऑक्सीडेशन नंबर कितना हम लेके चलते हैं, ज़ीरो। तो अमोनिया का कितना हो गया, ज़ीरो। थायोसाइनाइड का कितना था, शायद आई थिंक माइनस वन था, equal to zero, charge zero, क्योंकि पूरा कॉम्प्लेक्स न्यूट्रल है, कैसे कहीं कोई चार्ज थोड़ी दिख रहा है। तो अब पूरा सॉल्व कर लिया, तो सॉल्व करने पे वैल्यू कितनी निकली, वैल्यू सॉल्व किया तो थ्री निकली, x equal to plus three, plus ही निकलेगा, देखो थ्री निकल के आ गया ऑक्सीडेशन नंबर। तो ऑक्सीडेशन नंबर निकालना आप लोगों को बहुत अच्छे से आना चाहिए। अब कुछ अलग कॉम्प्लेक्स ले लेता हूँ, देखो इस, जैसे ये है, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, इसको कर रहा हूँ F E C five H five, ठीक है, का होल ट्वाइस पॉजिटिव चार्ज, ठीक है। अब इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकाल लेते हैं। अब इसका ऑक्सीडेशन नंबर इसे हमने क्या मान लिया, एक्स मान लिया, ठीक है। अब ये मुझे लगता है लिटिल बिट शायद थोड़ा बहुत अधूरा हो, एक बार चेक करना पड़ेगा आपको कि ये है क्या। साइक्लोपेंटाडाइनाइल, पेंटाडाइनाइल, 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 इसका ऑक्सीडेशन नंबर आप चेक करिएगा, जितना मुझको याद आ रहा है इसका ऑक्सीडेशन नंबर थोड़ा गड़बड़ है। फिलहाल जो भी इसका ऑक्सीडेशन नंबर होगा इक्वल टू प्लस वन कर देते और सॉल्व कर लेते तब इसका निकलता है, लेकिन कुछ यहाँ पर गड़बड़ है शायद, या तो कुछ चीज़ें तो अधूरी है तो दिया नहीं किया, फिलहाल ऐसे जाएगा। और कुछ क्वेश्चन बता रहा हूँ, ठीक है, जब आएँगे क्वेश्चन में कराऊँगा ना तो सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करा लूंगा। अब जैसे ये क्वेश्चन देख लेते हैं, ये कुछ अलग टाइप के हैं, इनको देखो किसका
सर प्लस टू होता है उसका। Sir C five H five का।
बेटा सी फाइव एच फाइव का अभी मुझे याद नहीं है क्या ऑक्सीडेशन प्लस टू होता है तो देखो सॉल्व करके देखो, वही आंसर के साथ मैच नहीं करा ना, that why I am confuse.
सर प्लस टू होता है, नेट पे देखा।
तो प्लस टू अगर हमने ले लिया तो इक्वल टू हम कितना ले लेते, प्लस वन ले लेते। अब प्लस वन ले लेते तो इसका मतलब वो कितना निकलता, प्लस वन माइनस फोर, तो वो वैल्यू थोड़ी गड़बड़ आने लगती। तो ये चीज़ इसीलिए थोड़ा सा गड़बड़ आ रहा है कुछ, तो जबकि दिखा इसमें कितना रहे हैं, टू दिखा रहे हैं, तो ये चीज़ थोड़ी सी गड़बड़ है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, जैसे देख लोगे तब मैं इसको कुछ बता पाऊंगा, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा मिसप्रिंट हो जाता है कभी कभी, उसके लिए परेशान ना हो। अब मैं जो चीज़ सिखाने जा रहा हूँ उस पर ध्यान दो, क्या सिखाने जा रहा हूँ।
तुम सबका निकाल लोगे ऑक्सीडेशन नंबर, कोई बहुत कठिन चीज़ नहीं होता। जैसे किसी ऊपर निगेटिव चार्ज हो एफ़ ई सी एन का होल सिक्स फोर माइनस ऐसे। कैसे सॉल्व करेंगे? इसका निकालना है तो एक्स मान लिया सी एन का कितना होता है? Minus one equal to charge के बराबर। सॉल्व कर लिया तो प्लस टू आ गया। कोई प्रॉब्लम नहीं। ठीक है। हर तरीके के सॉल्व हो जाते हैं, लेकिन मैं देखता हूँ जहाँ प्रॉब्लम करता है। अब मैं सिखाने जा रहा हूँ जहाँ प्रॉब्लम होती है, वो डबल कॉम्प्लेक्स वाले। इधर भी कॉम्प्लेक्स है, इधर भी कॉम्प्लेक्स है, इधर भी कॉम्प्लेक्स है, इधर भी कॉम्प्लेक्स है, उनमें प्रॉब्लम होती है। डबल कॉम्प्लेक्स को सॉल्व करने का कोई रूल नहीं होता है। जो पढ़ाते हैं वो केवल बेवकूफ़ बनाते हैं। कुछ का तो तरीका है, जैसे कुछ का तरीका का मतलब कुछ ऐसा हो, जैसे जैसे मैं अपने अपने अकॉर्डिंग बना रहा हूँ, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग बना रहा हूँ तो उसके लिए परेशान ना होना। माना लिखा है यहाँ होल थ्राइस, यहाँ पर कुछ कॉम्प्लेक्स लिखा है ऐसे करके, ठीक। तो इसमें माना कोई मेटल है और कुछ लिगेंड्स हैं, आप इसको कैसे सॉल्व करते हैं? तो इनको सॉल्व करने का तो, तो तरीका मिल जाता है। कैसे इनको सॉल्व करने का तरीका ये है कि आपने क्या किया, इसको तोड़ दिया। कैसे तोड़ा? ये टूटेगा, ये टूटेगा कैसे? Three this complex H two O का होल फोर, और जो यहाँ होता है ये चार्ज इसके ऊपर आता है, ऐसे क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं होता था, तो ये चार्ज इसके ऊपर, उसके ऊपर आएगा प्लस में, और ये वाला चार्ज इसके ऊपर आएगा इधर माइनस, माइनस में, और माइनस थ्री। अब इसको अलग अलग सॉल्व कर लो। इसको अलग कैसे सॉल्व करोगे? मेटल का निकालना है तो उसे एक्स मान लो, लिगेंड्स वन का जो भी ऑक्सीडेशन नंबर उसका जो भी equal to minus three, solve कर लिया, इसका निकल के आ गया। इसको भी सॉल्व कर सकते हो पूरा एक्स मान के पूरा सॉल्व करके प्लस वन के बराबर रख दो। तो अगर दो कॉम्प्लेक्स के बीच में यहाँ पर ये वैल्यू दी हुई है तब तो थोड़ा आसान होता है, उसको तोड़ करके सॉल्व कर सकते हो, जैसे कोलराउश लॉ में ब्रेक किया था। लेकिन जो आपको प्रॉब्लम देगा वो ये प्रॉब्लम देगा कि जब दो कॉम्प्लेक्स लिखे हों कुछ ऐसे और बीच में तोड़ने वाला भी पैटर्न ना हो। कई जगह पे तो थ्री थ्री आ जा रहा है, आसान है, लेकिन कई जगह पे थोड़ा गड़बड़ होने लगता है। इसका कोई रूल नहीं है, एक कॉन्सेप्ट है वो बता रहा हूँ। इनमें तुम्हें हिट एंड ट्रायल मेथड लगाना पड़ता है और कोई तरीका नहीं। Hit and trial method, no one another method. आप चेक करिएगा, कोई दूसरा मेथड नहीं। Sir hit and trial method क्या है? जो मेटल होते हैं खासकर इस तरीके के, उनके जो पॉसिबल ऑक्सीडेशन नंबर हो सकते हैं, ज्यादा नहीं हो सकते हैं, एक ही दो होते हैं। जैसे प्लेटिनम ज्यादातर इनमें समय होता है तो या तो उसका प्लस टू होता है या तो प्लस फोर होता है। जैसे कोबाल्ट या क्रोमियम, इनका प्लस थ्री होता है या फिर प्लस सिक्स होता है। ये इनके पॉसिबल ऑक्सीडेशन नंबर है। तुमको डबल कॉम्प्लेक्स इसके अलावा नहीं मिलेंगे मेटल में, तो बहुत टेंशन ही नहीं लेना। अब वो तुमको रैंडमली रखना है और रख के देखना है, केटायन पॉजिटिवली आना चाहिए, एनायन नेगेटिव आना चाहिए। जैसे इसमें रखो, कोबाल्ट का प्लस थ्री होता है और कितना होता है? प्लस सिक्स तो अगर हम प्लस थ्री यहाँ रखते तो देखो क्या था? प्लस थ्री यहाँ रख दिए, इसका देखो ये प्लस थ्री यहाँ रख दिए। अमोनिया का कितना आ रहा है देखो? ज़ीरो। सी का कितना आ रहा है? माइनस वन। आ रहा है कि नहीं आ रहा? अब पूरा सॉल्व करोगे तो चार्ज कितना आया? प्लस वन आया ना? प्लस वन आया मतलब ये कटायन हो गया। प्लस वन आया मतलब ये कटायन हो गया, ठीक है। दूसरी तरफ़ भी क्या रखना पड़ेगा? प्लस थ्री। प्लस थ्री रखना पड़ेगा और सी एन का कितना था? माइनस वन। तो देखो चार्ज और ओवरऑल कितना निकला? निगेटिव। और ये ये हिस्सा निगेटिव ही है। ये सब थोड़ा समझ में नहीं आया, फिर से समझाइए, फिर से समझा रहा हूँ। देखो ये हिस्सा क्या है? कैटायनिक। ये हिस्सा कैटायनिक है। तो इसका जो मैक्सिमम चार्ज आ सकता है, या तो ज़ीरो रहे या तो पॉजिटिव रहे, इसके अलावा कुछ नहीं। ज़ीरो या पॉजिटिव के अलावा निगेटिव में तो नहीं जा सकता। इसका जो टोटल ऑक्सीडेशन नंबर का सम आएगा, वो चार्ज के बराबर होता है ना, पढ़ा नहीं था? ऑक्सीडेशन का नंबर का सम जो होता है वो चार्ज के बराबर, और न्यूट्रल है तो ज़ीरो के बराबर। तो या तो ज़ीरो हो या तो निगेटिव हो, क्योंकि एनायन है। अब क्रोमियम का प्लस सिक्स होता है और प्लस थ्री होता है, ठीक। तो अगर plus six and plus three है तो सर इसे प्लस सिक्स क्यों नहीं माना? प्लस सिक्स भी मान लेते तो ज़्यादा सही रहता, ज़ीरो आ जाता। लेकिन अगर इसे तुम प्लस सिक्स मानते और पूरा ओवरऑल सॉल्व करते, पूरा ओवरऑल, तो पूरा ओवरऑल सॉल्व करने पे फिर जानते हो क्या आता? ज़ीरो ना आता। जैसे इसे प्लस थ्री माने थे, देखो कैसे नहीं आया, इसे तुम प्लस थ्री माने थे, ये ज़ीरो आया, माइनस वन आया, इसे प्लस सिक्स में ले लिए तुम, इसको माइनस सिक्स ले लिए, तो ओवरऑल कहाँ ज़ीरो आ रहा है देखो। तो इसमें हिट एंड ट्रायल लगाना पड़ता है। हिट एंड ट्रायल का मतलब दो पॉसिबल वैल्यू होती हैं, दोनों में से कटायन पे वो वैल्यू रखो जिससे कोशिश ये रहे कि ये पॉजिटिव बना रहे वो निगेटिव बना रहे, और दोनों वैल्यू के रखने पे ओवरऑल ज़ीरो बन के आए सबका ऐड करने पे। तो इस इन इन वैल्यू को हिट एंड ट्रायल मेथड से ही सॉल्व करना पड़ेगा, ज़्यादा वैल्यू नहीं होती इसलिए परेशान नहीं होना पड़ेगा। रहा बाकी सबके ऑक्सीडेशन नंबर की, तो उनका तो तुम्हें हेडेक लेना ही नहीं, वो तो आराम से हो जाते हैं। जैसे यही देख लो, कॉपर एन एच थ्री लिखा है, यहाँ लिखा है वाटर, यहाँ लिखा है बी are to, ये अब इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकाला तो एक्स अमोनिया का ज़ीरो हो गया, वाटर का कितना हो गया ज़ीरो हो गया, ब्रोमीन का कितना होता है माइनस वन, सब कुछ चार्ज के ज़ीरो न्यूट्रल है तो ज़ीरो, तो एक्स की value plus two, plus two आ गया। एक बात और समझाऊं, यहाँ देख रहे होगे तो एक इंटरेस्टिंग बात कि कईयों में ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट करके फोर टू लिखा है, लेकिन बी आर में नहीं लिखा हुआ है, सी एल टू में नहीं लिखा, ऐसा क्यों? ऐसा क्यों? इसमें इसमें ऐसा क्यों नहीं ब्रैकेट करके हमने ऐसे लिखा, ऐसे लिखते टू। तो इसका भी रूल है कि जो लिगेंड्स होते हैं अगर वो सेम एलिमेंट के हैं, देखो इसमें दो अलग अलग एटम है, कार्बन नाइट्रोजन, तब होल सिक्स लगाया, बी आर सेम टाइप का है तो नहीं, फ्लोरीन सेम टाइप के तो नहीं, जब दो अलग अलग एटम के कॉम्बिनेशन से बना हो लिगेंड्स, तब उनके रिपीटिशन पे हम पैरेंथेसिस लगाते हैं या स्क्वायर ब्रैकेट लगा के तब नंबर लिखते हैं, बाकी नहीं लिखते। तो ऑक्सीडेशन नंबर तुम निकाल ले जाओगे, that is not a big part, वो कोई बहुत डीलिंग की वाली बात नहीं है। डबल कॉम्प्लेक्स वाले में थोड़ी डीलिंग वाली बात होती थी, वो हमने आपको सिखा दी। बाकी ऑक्सीडेशन नंबर अगर निकालना सीख गए तो आपके लिए कोई खास प्रॉब्लम नहीं है। एक टॉपिक और बचा है दस मिनट का, इसको बता देता हूं, then you are free. एक है topic effective atomic number. Effective atomic number क्या होता है? इफेक्टिव एटॉमिक नंबर का फॉर्मूला ही उसकी डेफिनेशन है। क्या है? Total number of electron in the metal atom और आयन। जो कॉम्प्लेक्स के अंदर मेटल एटम आयन है उसके अंदर टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं? टोटल इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या है? उसके खुद के वैलेंस इलेक्ट्रॉन प्लस लिगेंड्स ने कितने इलेक्ट्रॉन उसको दिए हैं after gaining the electron from donor atom of ligands. ठीक है, फॉर्मूला देखो क्या है। फॉर्मूला ये है कि ई जो होता है, अब पहले तो उसका एटॉमिक नंबर, जो भी एटॉमिक नंबर हो, जैसे आयरन है तो आयरन का एटॉमिक नंबर 26 है तो 26 लिख दिया हमने, minus number of electron loss by the ion formation. जरूरी थोड़ी कॉम्प्लेक्स के अंदर आयरन ही हो, कॉम्प्लेक्स की मतलब Fe2 plus की फॉर्म में हो सकता था, तो उसने दो लूज भी तो किए होंगे, तो 26 थोड़ी काउंट करेंगे। तो इसलिए जो आयन बनाने के समय इलेक्ट्रॉन लूज किया होगा वो भी ऐड कर लोगे, और जो लिगेंड से उसने गेन किया होगा उससे निकलता है E N, effective atomic number. उससे फायदा क्या होगा अभी डिस्कस करते हैं। कुछ क्वेश्चन हम दे दे रहे हैं यहाँ पर, मतलब कुछ समझा के बताता हूँ, देखो कैसे। जैसे ये कॉम्प्लेक्स आया, इस कॉम्प्लेक्स में कोबाल्ट, अब कोबाल्ट न्यूट्रल है कि आयन है कैसे पता चलेगा? ऑक्सीडेशन नंबर से। कैसे? एक्स, अमोनिया का कितना होता है जीरो, क्लोरीन का कितना होता है minus one equal to neutral zero, तो एक्स इक्वल टू कितना आया प्लस थ्री, मतलब पता चला कि कोबाल्ट किस फॉर्म में है, प्लस थ्री की फॉर्म में है। ठीक, कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन स्टेट कौन है, प्लस थ्री। कोबाल्ट का एटॉमिक नंबर कितना होता है सत्ताईस, लेकिन सत्ताईस थोड़ी जोड़ोगे, तीन तो घटाना पड़ेगा ना आपको, तो तीन घटा दिया आपने चौबीस, प्लस ये कितने इलेक्ट्रॉन डोनेट करा, देखो ये एक इलेक्ट्रॉन पेयर दे रहा है ना, तो एक इलेक्ट्रॉन पेयर का मतलब कितना होता है दो इलेक्ट्रॉन, और टोटल कितने छह, तो बारह उसको लिगेंड से मिल गए, तो इसका कितना निकला ई एन छत्तीस, और छत्तीस देखो क्रोमियम के पास का है। अब इससे पता क्या चलता है सर, हम इफेक्टिव एटॉमिक नंबर समझ गए, पूछ लेगा हम डेफिनेशन भी बोल देंगे कि total number of electron contain by a metal atom ion of its own plus gain by the electron pair given by the ligands. लेकिन इससे पता क्या चलेगा, अगर तुम एक रो देखो, किसी भी पीरियोडिक टेबल की एक रो देखो, ठीक है, किसी एक पीरियोडिक टेबल की रो देखो। अब पता चला इसमें आयरन है, इसमें कोबाल्ट है। उसी के रो के कॉमन में जब तुम आओगे तो यहाँ तुमको क्रोमियम मिलेगा नोबल गैस में। हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन, ये मिलेगा, जिसका क्या है? छत्तीस है। तो जितने भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हैं, यहाँ जितने मेटल तुम देख रहे हो, चाहे वो जो भी हो, स्कैंडियम जो भी, निकल जो भी, इनके जितने भी तुम कॉम्प्लेक्स देखोगे, जिसका ईएन इसके क्लोज आएगा क्रोमियम के, उसको उतना स्टेबल कॉम्प्लेक्स बना गया, एक रूल दिया गया ईएन का, क्योंकि क्रोमियम एक स्टेबल एलिमेंट होता है। तो लोगों ने एक नियम बनाया कि इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकालो और इफेक्टिव एटॉमिक नंबर उस रो का जो सबसे लास्ट वाला नोबल एलिमेंट है उसके एटॉमिक नंबर के अगर पास जितना आएगा वो उतना ही स्टेबल रहेगा। जैसे मैं इसको समझाता हूं एक एग्जांपल के थ्रू। जैसे इसका निकाला गया इफेक्टिव एटॉमिक नंबर कितना निकला, छत्तीस, ये भी छत्तीस निकला, ये भी छत्तीस निकला, लगभग लगभग बराबर है, और, और फैक्टर देखना पड़ेगा। लेकिन माना किसी का इफेक्टिव एटॉमिक नंबर निकलता वो चौंतीस निकलता, किसी का माना बत्तीस निकलता, किसी का छत्तीस निकलता इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। तो जिसका छत्तीस निकलता इफेक्टिव एटॉमिक नंबर वो कॉम्प्लेक्स मोर स्टेबल होता। तो स्टेबिलिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स में इफेक्टिव एटॉमिक नंबर भी अपना रोल निभाता है। बाकी ई निकाला कैसे जाता है वो यहां पर हमने समझा दिया इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स होते थे कॉम्प्लेक्स कंपाउंड में वो सारे आपसे डिस्कस किए गए हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स बनते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम आपके साथ मुलाकात करेंगे जिसमें हम आपको आईयूपीएसी का टॉपिक प्लस अगर एक्स्ट्रा टाइम मिलता है देन मैं आपको वर्नर्स थ्योरी एक्सप्लेन करूंगा। मोस्ट पॉसिबली चार पांच लेक्चर्स और होंगे, पांच छह लेक्चर्स, उसके बाद आपका ये चैप्टर कंप्लीट होगा। चलिए आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, ठीक है बेटा, जाइए।